तो इस नई सीरीज के स्टार्टिंग में हम यूकी नाम के एक लड़के को देखते हैं जो कि स्कूल में था और विंडो से बाहर देख रहा था। तभी यूही नाम की लड़की आकर यूकी से पूछती है कि तुम बाहर क्या देख रहे हो, जिस पर यूकी कहता है कि सुनो, तुम्हें मेरे साथ बात नहीं करनी चाहिए, इससे बाकी के स्टूडेंट गलत रूमर बनाएंगे। लेकिन यूही को इस बात से कुछ खास फर्क पड़ता नहीं है क्योंकि वो दोनों चाइल्डहुड के फ्रेंड्स हैं। इसके बाद यूकी वापस से बाहर देखने लगता है और सोचता है कि पता नहीं ये दूसरा वर्ल्ड कैसा होगा। और तभी अचानक से उनके क्लासरूम में एक मैजिक सर्कल क्रिएट होता है और उसमें से काफी तेज रोशनी आती है। यूकी ये देखकर हल्की सी मुस्कुराहट देता है, जैसे कि उसे पता हो कि ये सब क्या हो रहा है। और फिर जैसे ही वो रोशनी हटती है तो सारे के सारे बच्चे खंडहर जमीन पर थे। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ पर यूकी खुश होते हुए कहता है कि मुझे पता था। लेकिन उसी वक्त आर्मर पहने हुए काफी बड़े-बड़े मॉन्स्टर उनकी तरफ दौड़ते हुए आ रहे थे और उन पर अटैक करने लगते हैं। इतने बड़े मॉन्स्टर्स को अचानक से देखकर सारे स्टूडेंट जान बचाने के लिए भागने लगते हैं। लेकिन यूकी वो तो बिल्कुल डरता ही नहीं है, वहीं पर खड़ा रहता है जैसे कि वो उनका सामना आसानी से कर सकता है। लेकिन अचानक से यूही हक करके उसे वहाँ पर बचाने की कोशिश करती है और तभी पीछे से वो मॉन्स्टर उनके ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन यूकी उसे अपनी एक उंगली से काफी दूर फेंक देता है। देखो यार, यूही में भले ही दम नहीं है, लेकिन अपने दोस्त को बचाने के लिए मतलब वहीं पे खड़ी रही वो। फिर यूकी यूही का हाथ पकड़कर वहां से भागने लगता है। इसके बाद वहां सामने से कुछ सोल्जर्स और मेजेस आकर उन मॉन्स्टर्स पर अटैक करने लगते हैं। यूकी सोचता है कि ये वॉर तो अब तक खत्म हो जाना चाहिए था। तो अभी उसे एक मॉन्स्टर के अंदर से कर्स एनर्जी का एहसास होता है और उसी वक्त वहाँ एक लड़की हॉर्स पर बैठकर आती है और उनसे कहती है कि यहाँ रहना काफी खतरनाक है, इसीलिए तुम सब यहाँ से लौट जाओ। और इसके बाद वो लोग उन मॉन्स्टर्स पर हमला करने के लिए चले जाते हैं। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और हम उस नेशन के किंग को अपने महल के अंदर सभी स्टूडेंट को कहते हुए सुनते हैं कि हमारे मुसीबत के समय पर यहाँ आने के लिए शुक्रिया, आप सब हमारे हीरोज हो। अभी हमारे देश पर डीमंस का हमला हो रहा है, बिल्कुल पाँच साल पहले वॉर की तरह। आगे प्रिंसेस कहती हैं कि उस टाइम भी हमारे देश में एक हीरो आया था और उसने पाँच साल पहले इस वॉर को खत्म करा था और इस बार भी देखो वॉर के टाइम पर आप सभी हमारे देश में आए हो और इसीलिए ये कोई कोइंसिडेंस नहीं हो सकता है। तो क्या प्लीज आप लोग हमारी मदद करोगे? ये सुनकर सभी स्टूडेंट्स थोड़े से कंफ्यूजन के साथ आपस में एक दूसरे से बात करने लगते हैं कि हमें लड़ना तो नहीं आता, लेकिन अगर हमारे पास और कोई चारा नहीं है तो यहीं पर रुकना बेहतर होगा। और यहीं पर यूकी यूही से कहता है कि तुम फिक्र मत करो, मैं किसी भी खतरे को तुम्हारे पास नहीं आने दूंगा। इसके बाद फाइट करने के लिए सभी स्टूडेंट्स की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। वहाँ पर बॉयज लोग स्वॉर्ड की ट्रेनिंग कर रहे थे और गर्ल्स मैजिक की ट्रेनिंग करती हैं। गर्ल्स को जो लड़की मैजिक सिखा रही थी उसका नाम एल्का था। यहाँ पर सारे स्टूडेंट्स में से कोई भी मैजिक का यूज नहीं कर पा रहा था, पर यूही वो तो पहले ही ट्राई में मैजिक यूज कर लेती है और वो इससे काफी खुश भी होती है। यूकी भी ये सब दूर से देख रहा था। इसके बाद यूकी आराम से कैसल के अंदर घूमने लगता है। उसको कोई ट्रेनिंग वेनिंग करने की इच्छा नहीं थी। तो एल्का उसके सामने आकर कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हें तो ट्रेनिंग में होना चाहिए, पहले ही दिन क्लास के अंदर बंक मार रहे हो और यहाँ पर घूम रहे हो। तो यहाँ पर यूकी उसे उसके नाम से बुलाते हुए कहता है कि एल्का तुम्हें गलत फहमी है, जिस पर एल्का जवाब देती है कि अपने सीनियर ऑफिसर को उनके नाम से बुलाना सही नहीं है। तो यूकी कहता है कि अगर तुम्हें अपने आप को इतना सीनियर दिखाने का शौक है तो क्यों ना तुम अपना नाम मैडम एल्का रख लो, मैं तुम्हें फिर मैडम मैडम बुलाया करूंगा। जिस पर एल्का कहती है कि ठीक तुम्हारी तरह, तुम्हारी जैसा बर्ताव करने वाला मुझे पाँच साल पहले एक लड़के की याद दिलाता है, वो भी तुम्हारी तरह ही घमंडी, मतलबी और लड़कियों की फीलिंग को इग्नोर करने वाला था। खैर वो कुछ भी हो, तुम्हें अभी अपने ट्रेनिंग के लिए जाना चाहिए, इससे पहले कि मैं जबरदस्ती करूं। जिस पर यूकी कहता है अच्छा तो मैं तुम्हें ट्राई करते हुए, जबरदस्ती करते हुए देखना चाहूंगा। और ये सुनकर जब एल्का उसके ऊपर अटैक करने के लिए आती है तो यूकी उससे बचकर उसके पिछवाड़े पर टपक करके मारता है, जिससे एल्का की चीख निकल जाती है। और मारते ही यूकी कहता है कि क्या तुम मुझे अब पहचान सकती हो? और इस पर एल्का पता नहीं क्यों नील डाउन होकर यूकी को सेट्सु समा करके बुलाती है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि यूकी ही वो हीरो है जो इस वर्ल्ड में पाँच साल पहले आया था। और फिर एल्का कहती है कि मैं इस पल का काफी बेसब्री से इंतजार कर रही थी सेट्सु समा, जिस पर यूकी कहता है कि वैसे तुम कब तक नील डाउन होकर रहने वाली हो। जिस पर एल्का कहती है कि हाँ हाँ मुझे चेयर बन जाना चाहिए। और फिर वो एक चेयर की तरह बनकर यूकी को अपने ऊपर बिठाती है। और तभी वहाँ पर ग्लेन नाम का एक लड़का गुजर रहा था। वो पूछता है कि तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो, जिस पर एल्का कहती है कि ये सेट्सु समा है और ये वापस आ गए हैं। यह सुनकर ग्लेन बहुत खुश होता है और इसके बाद वो दोनों यूकी को एक और लड़की से मिलवाने जाते हैं जिसका नाम थिया था। लेकिन थिया को तो बताने से पहले ही उसे पता चल जाता है कि सेट्सु वापस आ गया है। तो यूकी कहता है कि मुझे पता था तुम मुझे पहचान लोगे थिया। तो थिया कहती है कि भले ही तुम बाहर से अलग दिखते हो लेकिन मैं तुम्हारी मैजिक एनर्जी को कभी नहीं भूल सकती हूँ। आगे यूकी कहता है कि मैंने जैसा बोला था मैं वापस आ गया हूँ, मैं लौट आया हूँ। सब ये सुनकर खुश हो जाते हैं और उसका वेलकम करते हैं। आगे ग्लेन कहता है कि मुझे हमेशा से पता था कि तुम जिंदा हो, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ बिल्कुल, ये तो होना ही था। इसके बाद सब लोग बात करने के लिए किले के ऊपर बाहर खुले में जाते हैं। वहाँ पर एल्का उससे पूछती है कि तुम हमारे वर्ल्ड में वापस आए कैसे, और यहाँ पर ग्लेन भी पूछता है कि और तुम पहले से अभी इतना अलग क्यों दिख रहे हो, जिस पर यूकी कहता है कि सच कहूँ तो इसका जवाब मुझे भी नहीं पता। और ये बोलते बोलते वो अपनी पिछली बार की फाइट याद करने लगता है, जहाँ वो एक टोमा नाम के दुश्मन से लड़ रहा था और लड़ते लड़ते ही वहाँ पर अचानक से काफी बड़ा धमाका होता है, जिसके बाद से मैं एक दूसरे वर्ल्ड में रिबॉर्न हो गया। लेकिन उस दूसरे वर्ल्ड में भी मेरी पावर्स और मेमोरीज मेरे साथ थी और फिर एक दिन अचानक से मैं दोबारा इस वर्ल्ड में समन हो गया। फिर यूकी कहता है कि मेरे बारे में काफी बातें हो गई, ये बताओ कि मेरे जाने के बाद टोमा का क्या हुआ, हो सकता है कि वो ही इस वॉर के पीछे हो। जिस पर थिया पूछती है कि क्या वो मॉन्स्टर कर्स पावर के कंट्रोल में थे, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ मैंने ये खुद फील किया था और सिर्फ टोमा ही है जो ऐसा कुछ कर सकता है। इस पर एल्का कहती है कि हमने उसकी भी तलाश की थी लेकिन हमें कुछ भी पता नहीं चला, लेकिन अगर तुम जिंदा हो तो हो सकता है कि टोमा भी जिंदा हो। तभी एक सोल्जर आकर ग्लेन से कहता है कि किंग ने उसे अभी के अभी बुलाया है, इसलिए उसे जाना होगा। तो ग्लेन वहां से निकल जाता है। आगे वहां सभा में किंग कहते हैं कि हमें कभी उन डीमंस के साथ शांति नहीं बनाए रखनी चाहिए थी, अब तो हम उनके खिलाफ एक वॉर शुरू करेंगे। तो ग्लेन कहता है कि महाराज हमने डिमोनिक किंगडम में अपने आदमी को भेजा है और वो अभी तक लौटा नहीं है, इसीलिए हमें उनके आने का वेट करना चाहिए, उसके बाद ही कोई एक्शन लेना चाहिए। लेकिन तभी ग्लेन की बात को काटते हुए प्रिंसेस कहती है कि डीमंस ने ही तो पहले हमारे ऊपर हमला किया था और इस बार तो हीरोज का हमारे साथ समन होने का मतलब है कि जस्टिस हमारी साइड पर है। और यह सुनकर सब लोग तालियां बजाने लगते हैं, जैसे कि सबके मन के अंदर वॉर करने का ही हो। इसके बाद हम देखते हैं कि यूही अकेले ही अपने मैजिक की प्रैक्टिस कर रही थी और तभी यूकी पीछे से आकर उसे शाबाशी देता है और कहता है कि मैंने तुम्हें देखा है और लगता है कि तुम्हारे अंदर मैजिक के लिए काफी टैलेंट है। तो यूही कहती है कि ये प्रैक्टिस किसी को चोट पहुंचाने के लिए है, है ना? जिस पर यूकी हाँ में जवाब देता है। और फिर यूही कहती है कि अगर मेरे पास मैजिक के लिए टैलेंट आया तो मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगी। हाय, एक ऐसी फ्रेंड तो मेरी भी होनी चाहिए। इसके बाद एल्का, ग्लेन और थिया बाहर आकर यूकी से मिलते हैं। वहां पर ग्लेन कहता है कि मैंने हीरोज की ट्रेनिंग के लिए टाइम मांगकर वॉर को थोड़ा डिले तो कर दिया है, लेकिन इस पॉइंट पर आकर वॉर को रोका नहीं जा सकता है। तो यूकी थोड़ा सोचता है और कहता है कि अगर ऐसा है तो मुझे खुद वहां जाकर वॉर को रोकना पड़ेगा, क्योंकि वॉर से सिर्फ लोगों की जान ही जाती है और इसीलिए हमें इसे रोकना ही होगा। यह सुनकर एल्का कहती है कि फिर तो हम भी तुम्हारे साथ गार्ड्स बनकर चलेंगे, जिस पर यूकी कहता है कि नहीं, इस बार मैं अकेला जाऊंगा क्योंकि इस सिचुएशन में तुम यहाँ से नहीं जा सकते।
और अगर टोमा इन सब के पीछे है तो यहाँ पर भी फाइट करने के लिए किसी का होना जरूरी है। इसके बाद वे लोग कैसल के अंदर इनविजिबल बनकर घुस आते हैं, लेकिन एल्का यहाँ पर आगे निकल जाती है और एक सोल्जर को धो डालती है और फिर सबको फंसाने के बाद क्या कहती है, सॉरी सॉरी वो मैंने उसको गलती से मार दिया। तो वो लोग कहते हैं कि क्या लड़की है यार ये। और फिर वो सोल्जर को वहां पर कहीं छुपा देते हैं और अंदर चले जाते हैं। वहां पर एक कमरे के अंदर यूकी को अपनी स्वॉर्ड मिलती है और वहां से बाहर जाने का रास्ता भी होता है, लेकिन तब तक बाहर सैनिकों ने उस मार खाए हुए सोल्जर को ढूंढ लिया था और इसीलिए वो सारे गेट बंद कर देते हैं। ग्लेन और थिया कैसल के अंदर उन्हें रोकने के लिए जाते हैं और यूकी एल्का के साथ बाहर के रास्ते जाता है। तभी वहाँ पर यूही आ जाती है और यूकी से पूछती है कि तुम लोग कहाँ जा रहे हो और क्यों। अब क्योंकि यूकी जल्दी में था तो वो यूही को पकड़कर कहता है कि अभी के लिए तो मैं तुमको सिर्फ इतना ही बता सकता हूँ कि मैं इस वर्ल्ड में पहले भी एक बार समन हो चुका हूँ और इसीलिए इस वॉर को रोकने के लिए मैं एक पुराने दोस्त से मिलने जा रहा हूँ। जिस पर यूही कहती है कि अगर तुम कहीं पर जा रहे हो तो मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी और मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं तुम्हारे ऊपर बोझ नहीं बनूंगी। जिस पर यूकी कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, ये तुम्हारे लिए काफी खतरनाक हो सकता है और वैसे भी ये काम मुझे ही करना होगा। और फिर यूकी एकदम शांति से कहता है कि तुम जानती हो ना कि मैं किस लिए जा रहा हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें खतरे में नहीं डालना चाहता। जिस पर यूही कहती है कि ठीक है चलो, लेकिन क्या तुम अपनी आंखें बंद कर सकते हो? और फिर जैसे ही यूकी अपनी आंखें बंद करता है तो यूही उसे पकड़कर उस पर मैजिक का यूज करके उसकी आंखों पे जो बाल आ रहे थे उसे कट कर देती है। और इस प्यारी सी दोस्ती भरे जेस्चर को देखकर यूकी काफी इम्प्रेस हो जाता है कि वाह। और फिर यूही कहती है कि मैं इसी तरह काफी मेहनत करके काफी स्ट्रॉन्ग बन जाऊंगी ताकि इस वर्ल्ड में मैं भी तुम्हें बचा सकूं। जिस पर यूकी उसके साथ थोड़ी सी मस्ती करता है और उसके फोरहेड पर फिंगर से मारता है और कहता है कि अगर अगली बार तुमने इसे डोज कर लिया तो मैं तुम्हारी बात मान लूंगा। और फिर यूकी वहां से चला जाता है। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम एक बूढ़े आदमी को देखते हैं जो कि एक ज्वेलर था। वो एक कस्टमर से झगड़ा करते हुए कह रहा था कि ये बेचने के लिए नहीं है, मैंने इन्हें बनाने में अपनी पूरी जान लगाई है, मैं इसे तुम्हारे जैसे जवान लड़के को नहीं बेचूंगा जिसे इसकी कीमत की कदर ना हो। आगे वो आदमी एक ब्रोश पर इशारा करके कहता है कि तुम्हें इसके लिए कितना चाहिए, पैसे बोलो, पैसे बोलो। जिस पर वो बूढ़ा आदमी कहता है कि मैं पैसों से नहीं बिकने वाला, लेकिन तभी वो आदमी उसके सामने एक गोल्ड कॉइन से भरा हुआ बैग रख देता है। और पैसा है तो जीवन में सब कुछ है, क्या बोलते हो भाई लोगों। और बस इतने सारे गोल्ड कॉइन देखते ही वो बूढ़ा आदमी तुरंत उस ब्रोश को बेच देता है। तो वहीं ये सब होते हुए बूढ़े आदमी की छोटी सी ग्रैंड डॉटर रूरी देख रही थी। वो पूछती है कि मुझे लगा कि आपने कहा था कि एक क्राफ्टमैन के लिए उसका प्राइड सबसे जरूरी होता है। जिस पर उसके ग्रैंडपा कहते हैं कि हाँ तुम सही हो, लेकिन कभी कभार चलता है, खास करके जब पैसों की बात हो तो। <laughs> इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ सालों बाद उसके ग्रैंडपा की डेथ हो जाती है और उनकी आखिरी इच्छा पूरी करने के लिए रूरी एक सफर पर निकल जाती है। वो रात के टाइम एक छोटी सी बच्ची अकेले एक फॉरेस्ट के बीच से गुजर रही थी, तभी उसका हॉर्स बीच रास्ते में रुक जाता है, जिस पर रूरी कुछ समझ नहीं पा रही थी। मगर तभी एक मॉन्स्टर आकर उसके घोड़ा गाड़ी को टक्कर मार देता है, जिससे रूरी और उसका सारा सामान नीचे गिर जाते हैं। नीचे गिरे हुए सामान में वही ब्रोश था जो हमने एपिसोड की स्टार्टिंग में देखा था, जो उसके लिए काफी कीमती भी होता है। रूरी ब्रोश को सही सलामत देखकर वो उसे अपने बैग में रखती है और चैन की सांस लेती है। लेकिन जैसे ही वो पीछे मुड़ती है तो ठीक उसके सामने वो मॉन्स्टर खड़ा था। उसे देखकर रूरी काफी ज्यादा डर जाती है और कहती है कि प्लीज मुझे जाने दो, तुम जितने पैसे बोलोगे मैं दे दूंगी, प्लीज मुझे जाने दो यहाँ से। शायद ये गिरने के कारण पागल हो गई है, इसके दिमाग पे चोट लगी है दिखे। और ऑब्वियसली फिर वो मॉन्स्टर उसके ऊपर अटैक कर देता है, मगर टाइम रहता है वहाँ पर यूकी आ जाता है और उस मॉन्स्टर को हरा देता है और रूरी को बचा लेता है। उसे देखकर रूरी कहती है तो क्या अब तुम्हें मेरे पैसे चाहिए? और अगर ऐसी बात है तो फिलहाल मेरे पास पैसे नहीं हैं, लेकिन मैं तुम्हें बाद में पैसे दे सकती हूँ। तो यूकी कहता है कि उसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं तो बस यहाँ से गुजर रहा था, तुम्हें प्रॉब्लम में देखा तो बचाने आ गया और तुम अभी सेफ हो, यही काफी है। जिस पर रूरी कहती है लेकिन मेरे ग्रैंडपा कहते हैं कि बिना पैसे के कोई कुछ नहीं करता, इसलिए हमेशा पैसों का इस्तेमाल करो। फिर यूकी उसे खड़ा करने के लिए उसके पास जाकर उसके सामने हाथ बढ़ाता है। यहीं पर यूकी को देखकर रूरी को उस पुराने कस्टमर की याद आती है। आगे यूकी कहता है कि वैसे इतनी रात को बिना गार्ड के तुम सामान लेकर क्यों जा रही हो? जिस पर रूरी कहती है कि मुझे जल्दबाजी में निकलना पड़ा, जिसके कारण मुझे कोई गार्ड ही नहीं मिला। आगे यूकी कहता है कि अगर तुम जिंदा ही नहीं बची तो ये जो तुम पैसे कमाओगी उसका करोगी भी क्या? और इतना कहकर वो वहाँ से जाने लगता है। तभी रूरी उससे कहती है कि क्या तुम मेरे गार्ड बन सकते हो, मैं तुम्हें पैसे भी दे दूंगी। जिस पर यूकी कहता है कि माफ करना, मेरे पास काफी काम है। जिस पर रूरी कहती है कि प्लीज सिर्फ आधा रास्ता ही सही, लेकिन मेरे साथ चलो, मेरा ये पैकेज डिलीवर करना बहुत जरूरी है। जिसे सुनकर यूकी कहता है कि ठीक है, मैं पोर्ट तक तुम्हारे साथ चलूंगा और तुम्हें मुझे पैसे देने की कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद वे लोग एक घोड़े पर बैठकर तुकड़ुक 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 वहाँ से निकल जाते हैं। घोड़े पर बैठे बैठे यूकी उसके बैग को देखकर पूछता है कि क्या इसमें तुम्हारा जरूरी सामान है? जिस पर रूरी कहती है कि मैं ये तुम्हें नहीं दिखा सकती, भले ही तुम मेरे गार्ड हो लेकिन ये काफी जरूरी है, इसीलिए मैं ये किसी को भी नहीं दिखा सकती। जिस पर यूकी कहता है ठीक है, वैसे भी मैंने तुम्हें दिखाने के लिए नहीं बोला था, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है इसमें। इसके बाद अगले दिन वो लोग एक टाउन में आते हैं, जिसे देखकर यूकी कहता है कि ये काफी बड़ा बन गया है। तो रूरी कहती है कि हाँ, पाँच साल पहले जब वॉर खत्म हुआ था तब से ट्रेड काफी बढ़ गई है। इसके बाद वे लोग एक शिप बुक करने के लिए जाते हैं, लेकिन वहाँ पर एक आदमी रूरी को डिमोनिक कॉन्टिनेंट में जाने के लिए मना करता है और ये सुनकर रूरी काफी निराश हो जाती है। आगे वो आदमी कहता है कि अभी वहाँ पर वॉर चल रहा है, इसीलिए सारी शिप्स कैंसिल हो गई हैं, जिस पर यूकी भी रूरी से कहता है कि इस टाइम पर अगर तुम डिमोनिक कॉन्टिनेंट जाना चाहोगी तो ये नामुमकिन है। लेकिन रूरी हार नहीं मानती है और वहाँ पर मौजूद सभी लोगों से पूछती है, लेकिन हर कोई उसे मना ही करते जा रहा था और ये सब दूर बैठा यूकी देख रहा था और इसीलिए वो रूरी को साथ ले जाने का डिसाइड करता है। तो इस तरफ रूरी के पास कुछ नाइट्स आते हैं और उससे उसका मर्चेंट आइडेंटिफिकेशन कार्ड मांगते हैं, जिस पर रूरी अपने बैग में से कार्ड निकाल कर दिखा देती है, जिसे देखकर नाइट्स गुस्से में कहते हैं कि यहाँ पर हम लोग अपनी जिंदगी दांव पर लगा रहे हैं और तुम मर्चेंट्स पैसों के पीछे भाग रहे हो। साथ ही में वो यहाँ पर रूरी को बैग दिखाने के लिए भी बोलते हैं, जिस पर रूरी साफ-साफ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि ये काफी जरूरी मर्चेंडाइज है, इसीलिए मैं ये किसी को नहीं दिखा सकती। तो उनमें से एक नाइट कहता है कि अगर ये मर्चेंडाइज है तो दिखाने में क्या दिक्कत है, मुझे तो कुछ सस्पिशियस लग रहा है। इतना कहकर वो उस बैग को छीनने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन तभी यूकी वहां पर आकर उसे रोक लेता है और कहता है कि क्या तुम लोगों के पास बैग चेक करने के लिए परमिट है? जिस पर वो नाइट्स कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई रॉयल नाइट्स पर सवाल करने की, और वो अपनी स्वॉर्ड निकालने लगते हैं। तो यूकी भी अपने स्वॉर्ड पर हाथ रखकर कहता है कि ठीक है, हिम्मत है तो आ जाओ। लेकिन तभी वहां पर काफी सारे लोग जमा होने लग जाते हैं, जिससे वो नाइट्स जाते जाते कहते हैं कि हम तुम्हें इतनी आसानी से छोड़ेंगे नहीं। तो वहीं उनके जाने के बाद रूरी खुश होकर यूकी के ऊपर कूद जाती है और उसे थैंक्स बोलती है। इसके बाद शाम होने पर रूरी यूकी को अपने सैंडविच देती है और यूकी उससे कहता है कि मैं तुमसे काफी इम्प्रेस हुआ, भले ही वो लोग तुम्हें परेशान कर रहे थे लेकिन फिर भी तुम्हारे चेहरे पर स्माइल थी। वो ये भी कहता है कि अगर तुम्हें कोई शिप नहीं मिलती तो तुम इससे आगे नहीं जा पाओगी, तो फिर तुम क्या करोगी? जिस पर रूरी कहती है कि मैं पूरे शहर में शिप ढूंढने की कोशिश करूंगी और अगर उससे काम नहीं बना तो मैं एक शिप खरीद लूंगी। जिस पर यूकी कहता है कि यह नामुमकिन है, क्या तुम्हें पता भी है कि एक शिप कितनी महंगी आती है? जिस पर रूरी कहती है कि चाहे कितनी भी महंगी क्यों ना हो, मैं किसी न किसी तरह वहाँ पर जाकर रहूंगी। जिस पर यूकी कहता है कि शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, मेरे पास एक आइडिया है। दरअसल मैं भी डिमोनिक कॉन्टिनेंट में ही जा रहा हूँ, इसलिए तुम फ्री में जा सकती हो, लेकिन तुम्हें आज रात के लिए होटल में ही रुकना पड़ेगा। तभी सीन कट होता है और वहाँ पर यूकी होटल के बाथरूम से नहाकर बाहर निकलता है। तभी रूरी यूकी के पास आकर कहती है कि जब तक मैं नहा कर आती हूँ क्या तुम मेरे इस पैकेज को संभाल कर रख सकते हो? जिस पर यूकी कहता है क्या सच में? लेकिन यह तो तुम्हारे लिए काफी कीमती है। जिस पर रूरी कहती है कि हाँ कीमती तो है, लेकिन मैं अब ये तुम्हें दिखा सकती हूँ, मुझे तुम्हारे ऊपर विश्वास है। और फिर रूरी उस बॉक्स को खोलकर दिखाती है कि मेरे ग्रैंडपा ने इस ब्रोश पर आखिरी बार काम किया था और यूकी उस ब्रोश को देखकर शौक हो जाता है, पर क्यों वो हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद रूरी उसे अपने ग्रैंडपा के बारे में बताती है कि मेरे ग्रैंडपा एक फेमस ज्वेलर थे, उनकी तरह पूरे नेशन में कोई भी ज्वेलरी नहीं बना सकता था। एक दिन उन्हें किसी ने एक ब्रोश रिपेयर करने के लिए दिया जो मेरे ग्रैंडपा ने काफी मेहनत से बनाया था, लेकिन उनके पास ज्यादा समय नहीं बचा था और इसीलिए उन्होंने मुझसे कहा कि बच्ची मैंने तुम्हें ये सिखाया है कि पैसे जरूरी होते हैं, क्योंकि तुम्हें अपनी पसंदीदा चीजों को बचाने के लिए हमेशा पैसों की जरूरत होती है और बिना पैसों के तुम अपनी सबसे जरूरी चीजों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते और इसीलिए अपनी जरूरी चीजों को बचाने के लिए बाकी सब छोड़ देने में ही असली प्राइड है। और फिर उन्होंने अपना आखिरी काम पूरा करने की जिम्मेदारी मुझे दी थी और इसीलिए मैं अपने ग्रैंडपा के खातिर इसे सेफली डिलीवर करना चाहती हूँ। और फिर यूकी उससे वो पैकेज ले लेता है और रूरी नहाने के लिए चली जाती है और उसके जाने के बाद यूकी उस ब्रोश को चेक करता है और उसे पता चलता है कि ये वही ब्रोश है जिस पर उसने प्रोटेक्शन मैजिक का यूज किया था और ये टूट गया है, इसका मतलब है कि जरूर कुछ हुआ होगा। और यहाँ हमें पता चलता है कि ये ब्रोश पिछली बार यूकी ने ही खरीदा था, जो हम एपिसोड के स्टार्टिंग में देख चुके हैं। इसके बाद रात को जब यूकी और रूरी सो रहे थे तब वो नाइट्स होटल के अंदर चले आते हैं इन दोनों की तलाशी लेने के लिए, लेकिन यूकी बहुत खतरनाक आदमी है, उसको इस बात का पता चल जाता है। इसीलिए जैसे ही वो नाइट्स उनके रूम में पहुंचता है, यूकी कहता है कि हमें अभी यहाँ से निकलना होगा और वो रूरी को पकड़कर विंडो से कूदकर वहाँ से भाग जाता है, लेकिन वो नाइट्स भी उनका पीछा करने लगते हैं। लेकिन यहाँ पर यूकी उन्हें चकमा देकर उनके सामने से ही भाग जाता है और वो लोग उसे पकड़ नहीं पाते हैं। थोड़ी देर बाद वे लोग भागते भागते ओशन के पास पहुंच जाते हैं, जिससे आगे जाने का कोई रास्ता नहीं होता है और वो नाइट्स भी उनका पीछा करते करते वहाँ पर पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि तुमने हमें काफी परेशान किया और तुम लोग अब आगे नहीं भाग सकते, हमसे माफी मांग लो, हम यहाँ से चले जाएंगे। जिस पर यूकी कहता है कि मेरे इतने भी बुरे दिन नहीं आए हैं कि मैं तुम जैसों से माफी मांगूंगा। और फिर वो तुरंत रूरी को पकड़कर ओशन में कूद जाता है और ये देखकर रूरी और वो सोल्जर एकदम शौक हो गए थे कि अब तो ये लोग मर जाएंगे। लेकिन इससे पहले कि वो लोग पानी में डूबते, यूकी कहता है कि काफी दिनों बाद मिल रहे हैं, लेकिन मैं अभी वापस आ गया हूँ। जिसे सुनकर सी के मेज से एक काफी बड़ा मॉन्स्टर निकलता है और यूकी उसके सर पर खड़ा हो जाता है और वो उस मॉन्स्टर से कहता है कि अचानक से बोलने के लिए माफ करना लेविया, लेकिन क्या तुम हमें डिमोनिक कॉन्टिनेंट में ले चलोगी? और फिर वो मॉन्स्टर आगे बढ़ने लगता है, ढंगंग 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 ढंगंग। अब अपनी हार को देखकर उन सोल्जर्स का माथा फटा का फटा रह जाता है और इसीलिए वो लोग ये डिसाइड करते हैं कि वो इसके बारे में किसी को नहीं बताएंगे। तो इधर रूरी कहती है, ये तो वही लेवियथन है ना जिसे ओशन का गॉड माना जाता है, और सोचती है भगवान ये मैंने किसे अपना गार्ड बना लिया है, ये तो काफी खतरनाक है।
तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लेविया को एक काफी बड़े स्क्वीड के साथ फाइट करते हुए देखते हैं। यूकी और रूरी ये सब होते हुए देख रहे थे। तभी लेविया उसे मदद के लिए बुलाती है, लेकिन यूकी दूर से देखकर मजे ले रहा था कि चलो आज तो ये शो देखते हैं। इसके बाद लेविया स्क्वीड को हराकर अपने ह्यूमन फॉर्म में आती है और आगे यूकी लेविया को रूरी से इंट्रोड्यूस करवाता है और कहता है कि ये है गॉड ऑफ ओशन, मेरी दोस्त। तो लेविया कहती है कि तुम्हें मुझे देखने का मौका मिल रहा है, यही काफी बड़ी बात है। इसके बाद लेविया यूकी से कहती है कि जब मैंने तुम्हें मदद के लिए बुलाया तब तुम आए क्यों नहीं? जिस पर यूकी कहता है कि मुझे इसी फाइट देखने का मौका दोबारा नहीं मिलता, इसलिए मैंने बीच में डिस्टर्ब नहीं किया। इसके बाद लेविया कहती है कि ज्यादा बनो मत, तुम पाँच साल तक गायब हो गए और अभी अचानक से आकर डीमन कॉन्टिनेंट तक मेरे ऊपर बैठकर आए हो और अभी ऐसा बर्ताव कर रहे हो, तुम काफी बुरे हो। तभी रूरी बीच में टपक पड़ती है और कहती है कि हम इस स्क्विड का क्या करेंगे, हम इसे ऐसे तो नहीं छोड़ सकते। तो यहाँ पर यूकी उस स्क्विड से स्क्विड नाम के पकवान बना देता है। रूरी जैसे ही उसे खाती है तो उसे वो काफी टेस्टी लगते हैं। हाबड़ुक हाबड़ुक हाबड़ुक। फिर यूकी कहता है कि अभी हम डिमोनिक कॉन्टिनेंट में पहुंच गए हैं, जिस पर लेविया कहती है कि हाँ, यहीं पास में ही डिमोनिक फिशिंग विलेज भी है और उसके पास डीमन लॉर्ड का कैसल है। आगे यूकी कहता है कि रूरी का पैकेज भी डीमन लॉर्ड के कैसल में ही जाने वाला है। तो लेविया कहती है कि हाँ, डेजास एक बार बोल रही थी कि उसने अपने ब्रोश को रिपेयर करने के लिए दिया है। तो रूरी लेविया से पूछती है कि क्या आप डेजास को जानती हो? यह सुनने के बाद लेविया यूकी से बोलती है कि क्या रूरी नहीं जानती कि डेजास कौन है, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ, शायद उसे पता नहीं है। तो लेविया रूरी को बताती है कि तुम्हारा पैकेज जहाँ डिलीवर होने वाला है वो डीमन लॉर्ड का कैसल है और वो पैकेज खुद डीमन लॉर्ड डेजास का है। ये सुनकर रूरी कहती है अच्छा, डीमन लॉर्ड डेजास का है, क्या डीमन लॉर्ड डेजास? इसके बाद लेविया कहती है कि तुम लोगों को यहाँ से पैदल जाना होगा, इसीलिए मेरा काम खत्म हुआ तो मैं चलती हूँ। तो यूकी उसे रोककर कहता है कि क्या तुम मेरे साथ नहीं आओगी, हम काफी दिनों बाद मिल रहे हैं। जिस पर लेविया कहती है कि मैंने ओशन में पीस बनाए रखने का प्रॉमिस पूरा किया और पाँच साल बाद तुम आकर मुझे एक बोट की तरह ट्रीट कर रहे हो, और तो और तुम किसी दूसरी लड़की के साथ हो, तुम तो काफी बुरे हो, क्या तुम्हें मुझे ये कहने का हक है? तभी वहाँ पर पास के डिमोनिक फिशिंग विलेज के कुछ बच्चे आकर यूकी से कहते हैं कि क्या आप दोनों लवर्स हो, और लवर्स में हमेशा लड़के को ही माफी मांगनी चाहिए। जिसे सुनकर यूकी गुस्से में उनके मुंह में एक एक स्क्विड रिंग देकर उन्हें यहाँ से जाने के लिए बोलता है, चलो निकलो यहाँ से। लेकिन उस स्क्विड रिंग को खाकर वो बच्चे काफी खुश हो जाते हैं और लेविया कहती है कि तुम बिल्कुल सही टाइम पर आए हो, हमारे पास अभी भी काफी स्क्विड बाकी हैं। और फिर वो लोग इस स्क्विड को लेकर उनके विलेज में जाते हैं। तो वहीं विलेज में हम देखते हैं कि सारे लोग उस स्क्विड मॉन्स्टर से परेशान थे क्योंकि उसकी वजह से वो लोग फिशिंग नहीं कर पा रहे थे और इसीलिए सबने फैसला किया था कि मिलकर उससे लड़ेंगे। लेकिन तभी यूकी आकर उनसे कहता है कि क्या मैं थोड़ी देर के लिए अपना स्क्विड यहाँ पर रख सकता हूँ, हम जल्दी उसे कुक करने वाले हैं। स्क्विड को देखकर सबकी आंखें खुली की खुली रह जाती है कि इतने बड़े मॉन्स्टर को मार दिया। इसके बाद रात में पूरा पार्टी विलेज करता है, नहीं पूरा विलेज पार्टी करता है। वे लोग लेविया की वर्शिप कर रहे थे क्योंकि वो गॉड ऑफ ओशन है और उसने स्क्विड को मारा है। तो इस तरफ यूकी और रूरी सबको स्क्विड रिंग बनाकर दे रहे थे। रूरी सर्व कर रही थी और यूकी कुक कर रहा था। वो उस स्क्विड को काफी शानदार तरीके से कट करता है जिसे देखकर सब लोग इम्प्रेस हो जाते हैं, वाह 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 क्या बात है। तो वहीं दूसरी तरफ डीमन लॉर्ड का पर्सनल गार्ड व्लेड देखता है कि विलेज में आग जल रही है। उसे लगता है कि शायद इंसानों ने उनके ऊपर अटैक करके विलेज को जला दिया है, इसीलिए वो भागते हुए विलेज की तरफ निकल जाता है। इसके बाद इधर हम लेविया और रूरी को बात करते हुए देखते हैं, जहां रूरी लेविया से पूछती है कि आप और यूकी एक दूसरे को कैसे जानते हो, जिस पर लेविया थोड़ा सोचकर कहती है कि पाँच साल पहले यूकी बिना मेरी परमिशन के ओशन क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था और इसीलिए मैंने उससे फाइट की थी और उसी वक्त उसने उस वॉर को रोकने के लिए मेरी मदद मांगी थी और ऐसे हम एक दूसरे के दोस्त बन गए। लेकिन इसी वक्त लेविया मन में सोच रही थी कि असलियत में तो जब वॉर चल रही थी तब उसके शोर से मैं गुस्सा होकर सब कुछ तबाह कर रही थी, पर तभी यूकी ने आकर मुझे एक पंच मारकर शांत कर दिया, लेकिन ये बात मैं बता तो नहीं सकती। फिर वो रूरी से कहती है कि मुझे लगा था कि हीरो सेत्सु को सब जानते होंगे, लेकिन लगता है कि तुम उसे नहीं जानती। जिस पर रूरी कहती है कि क्या आप उसी हीरो की बात कर रही हो जिसने सभी किंग्स के बीच में फाइट को खत्म किया था। फिर वो एकदम से शौक होकर कहती है कि क्या इसका मतलब वो हीरो सेत्सु यानी अपना यूकी है। ओहो, अब समझ आया कि वो आपको और डीमन लॉर्ड को कैसे जानता है। उसी वक्त वहाँ पर ब्लेड आ जाता है और चिल्लाकर कहता है कि क्या सब लोग यहाँ पर ठीक है, अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ, इसलिए इंसान नहीं बचने वाले हैं। और तभी वो देखता है कि सब लोग यहाँ पर आराम से पार्टी कर रहे हैं और खाना खा रहे हैं।
अरे तेरी की तो। इसके बाद हम देखते हैं कि रूरी और लेविया ओशियन के पास बैठे हुए थे। तभी व्लेड वहां आकर लेविया से माफी मांगता है और कहता है कि मेरे बिहेवियर के लिए मैं माफी मांगना चाहता हूँ, लेकिन मुझे हैरानी है कि आप टाउन के अंदर अपने ह्यूमन फॉर्म में हो। तभी वहां पर यूकी भी आ जाता है, तो उसे देखकर व्लेड कहता है कि ये स्वॉर्ड, ये मैजिक पावर, मुझे पता था तुम सेटसु हो। यूकी उससे पूछता है कि डीमन लॉर्ड का इतना जरूरी ऑफिसर अभी इतनी रात को बाहर है, इसका क्या मतलब है, क्या ये वॉर की वजह से है? तो व्लेड कहता है कि हाँ, मैं लेविया समा को ढूंढने आया था, लेकिन मैंने नहीं सोचा था कि वो मिसिंग हीरो सेटसु के साथ होगी, लेकिन आपको देखकर अब मुझे उम्मीद नजर आ रही है। फिर वो यूकी और लेविया के सामने जाकर कहता है कि प्लीज डीमन लॉर्ड को बचा लीजिए, और फिर वो उन्हें पूरी बात बताता है कि डीमन लॉर्ड को एक टेरेन नाम के आदमी से शादी करने के लिए बोला जा रहा है। तो लेविया कहती है कि क्या शादी, लेकिन ये तो अच्छी बात है। जिस पर व्लेड कहता है कि ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि शादी के नाम पर वो उन्हें एक कर्स से गुलाम बनाना चाहते हैं। तो यूकी कहता है कि तो क्या हुआ, डेजास तो ज्यादातर कर्स के असर को चुटकियों में खत्म कर सकती है। जिस पर व्लेड कहता है कि वो डीमन लॉर्ड को एक नेकलेस से काबू करेगा जिसमें काफी ज्यादा पावरफुल कर्स है। वो ये भी बताता है कि ये वॉर तब शुरू हुआ जब एक महीने पहले इंसानों ने अपनी तरफ से हमला किया था, जिस पर यूकी थोड़ा हैरान था। तो व्लेड कहता है कि पहले कुछ आर्मर पहने इंसानों ने एक विलेज पर अटैक कर दिया, और तो और वो अपनी कंट्री का फ्लैग भी छोड़ गए थे। डीमन किंग ने इंसानों के पास इसके बारे में पूछने के लिए लोग भी भेजे थे, लेकिन वो लौट कर नहीं आए। और फिर डीमन लॉर्ड की इस मजबूरी का फायदा उठाकर टेरन ने मदद के लिए ऑफर दिया था, जिस पर यूकी पूछता है कि क्या वो टेरन इतना पावरफुल है कि वो वॉर को रोक सकता है, जिस पर व्लेड कहता है कि वो अभी इस दुनिया के टॉप पर है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। तभी रूरी कहती है कि वो खुद एक स्ट्रॉन्ग फाइटर तो नहीं है, लेकिन टेरन इस वर्ल्ड का सबसे अमीर मर्चेंट है, और तो और टेरन ट्रेडिंग कंपनी का हेड है, सी में आधे से ज्यादा शिप्स उसके खुद के होते हैं। तो यूकी कहता है कि क्या सिर्फ वॉर को रोकने के लिए डेजा स्लेव बनने के लिए तैयार है, जिस पर व्लेड हाँ में जवाब देता है। तो यूकी कहता है कि क्या तुम सबको भी ये मंजूर है कि डीमन लॉर्ड एक स्लेव बन जाए, जिस पर व्लेड कहता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हम डीमन लॉर्ड के लिए आखिरी सांस तक लड़ेंगे। तो यूकी पूछता है कि अगर ऐसा है तो तुम लोग लड़ क्यों नहीं रहे हो? तभी लेविया कहती है कि तुम्हारी वजह से, क्योंकि डीमन लॉर्ड ने तुमसे शांति बनाए रखने का प्रोमिस किया था। और यह सुन के यूकी को झटका लगता है। आगे लेविया ये भी कहती है कि वो काफी लापरवाह है, इसीलिए हम उसे अकेला नहीं छोड़ सकते। और व्लेड भी यहाँ पर कहता है कि टेरन के चारों तरफ स्किल्ड गार्ड्स हैं, और तो और कैसल में जाने का रास्ता भी मॉन्स्टर से भरा हुआ है, इसलिए तुम अपने मैजिक पावर को बचाए रखना। जिस पर लेविया कहती है कि ये काम तुम मेरे ऊपर छोड़ दो। जिसके बाद व्लेड उसे थैंक्स कहता है और वो दोनों कैसल की तरफ निकल जाते हैं। आगे वो लोग एक काफी घने फॉरेस्ट के अंदर जा रहे थे, और तभी रास्ते में उन्हें चारों तरफ से कुछ मॉन्स्टर्स घेर लेते हैं। भागते भागते लेविया कहती है कि इन्हें मैं संभाल लूंगी और फिर वो अकेले ही सारे मॉन्स्टर्स को मार गिराती है। और फिर वो यूकी से पूछती है कि आगे का प्लान क्या होगा, जिस पर यूकी कहता है कि मैं इस शादी और उस टेरन दोनों को एक साथ खत्म कर दूंगा। जिस पर लेविया कहती है कि लेकिन तुम उस मर्चेंट को बिना इस लड़ाई के रोकोगे कैसे? तो यूकी कहता है कि मुझे नहीं लगता कि इस वॉर के लिए वो जिम्मेदार है, क्योंकि व्लेड ने कहा था कि पहले इंसानों ने हमला किया, लेकिन इंसान कह रहे हैं कि पहले डीमंस ने हमला किया था और मैंने खुद ने भी एक आर्मर पहने ग्रुप को अटैक करते हुए देखा था, लेकिन ना तो वो इंसान थे और ना ही डीमंस थे। और इसका मतलब तो ये है कि कोई और है जो दोनों नेशंस के बीच में वॉर करना चाहता है। और फिर इसी टाइम पर टेरन एक कर्स्ड नेकलेस के साथ मदद के लिए आता है। अब इससे ज्यादा गड़बड़ और क्या हो सकती है? मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि उस टेरन को इन सब के पीछे कौन है उसका पता हो। इसके बाद वो लोग फिर से आगे बढ़ने लगते हैं और भागते भागते लेविया सोच रही थी कि पहले मैं सिर्फ ओशन में सारा दिन सोती रहती थी, लेकिन यूकी से मिलने के बाद मुझे यह पता चला कि बाहर की दुनिया कितनी सुंदर है और इसीलिए अभी मैं अपनी तरफ से भी पूरी कोशिश करूंगी कि इस दुनिया में शांति बनी रहे। इसके बाद वो दोनों एकदम मजे से भागते भागते डीमन किंग के कैसल के पास पहुंच जाते हैं। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम डेजास की तरफ से स्टोरी देखते हैं। अरे वही डीमन लॉर्ड, जहां वो कहती है कि इस दुनिया में काफी चीजें हुई, लेकिन वो मेरे बस के बाहर थी। मैं हमेशा लड़ती गई और बस लड़ती गई। लेकिन एक दिन सेट्सु ने उसके सामने शांति के लिए हाथ बढ़ाया। उसने कहा कि इस लड़ाई को रोकते हैं और शांति से बैठकर बात करते हैं। इस दौरान उसने मुझे एक ब्रोश भी दिया था और कहा था कि मेरे ऊपर ब्लैक कलर काफी अच्छा लगेगा। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि कुछ दिनों बाद डेजास सेट्सु को ढूंढने की कोशिश करती है, पर उसे सेट्सु का कोई अता पता नहीं मिलता है। जिस पर व्लेड कहता है कि इंसानों के नेशन डेस्टिनिया को भी नहीं पता कि वो कहाँ पर चला गया है। तो डेजा सोचती है कि भले ही सेट्सु और मैं दोबारा कभी ना मिले, लेकिन फिर भी मैं हमेशा हमारा प्रॉमिस पूरा करूंगी और शांति बनाए रखूंगी, इंसानों और डीमंस के बीच शांति बनाए रखूंगी। अब इसके कुछ दिनों बाद डेजास और व्लेड उनके सिटी में घूम रहे थे, जहां चारों तरफ खुशी का माहौल था और लोग शांति से अपनी जिंदगी जी रहे थे। और उन्हें खुश और शांत देखकर व्लेड कहता है कि वॉर को खत्म हुए पाँच साल हो गए हैं और हमारे लोगों को ऐसे खुश देखकर काफी अच्छा लग रहा है। जिस पर डेजास कहती है कि हाँ, और हमारे लोगों ने भी इसके लिए काफी मेहनत की है। लेकिन तभी अचानक से डेजास का ब्रोश टूट जाता है। तो व्लेड कहता है कि मैंने सुना है कि डेस्टिनिया में काफी शानदार ज्वेलर है, मैं वहां से इसे रिपेयर करवा लूंगा। जिस पर डेजास उसे थैंक्स कहती है। लेकिन फिर एक दिन जब डेजास और उसके रॉयल ऑफिसर्स कैसल के अंदर थे, तभी उनका एक सोल्जर आकर कहता है कि हमारे ऊपर डेस्टिनिया ने हमला कर दिया है और अभी भी लड़ाई चालू है। तो व्लेड कहता है कि सिर्फ पाँच साल बाद ही उन्होंने शांति बनाए रखने का प्रोमिस तोड़ दिया, जिस पर डेजास कहती है कि हमें अभी नतीजे पर नहीं जाना चाहिए और इतना कहकर वो अभी अपने ऑफिसर को सिर्फ लड़ाई के लिए प्रिपेयर होने का ऑर्डर देती है और साथ ही में उसके दो ऑफिसर्स को डेस्टिनिया जाने का कहती है ताकि पता चल सके कि वहाँ पर क्या हो रहा है। लेकिन ऐसे एक महीना बीत जाता है, जो लोग डेस्टिनिया गए थे ना ही वो वापस आए थे और ना ही कोई खबर। जिस पर डेजा सोचती है कि अभी तो हम सब कुछ झेल रहे हैं, लेकिन ऐसे हमारा नेशन ज्यादा दिनों तक झेल नहीं पाएगा और फिर शायद मैं सेट्सु से किया हुआ प्रोमिस भी नहीं निभा पाऊंगी। और तभी वहाँ पर व्लेड आता है और डेजास से कहता है कि टेरन ट्रेडिंग कंपनी से खुद टेरन आपसे मिलने आया है। तो डेजास कहती है कि ठीक है, उसे अंदर आने दो, वैसे भी अभी हम और कुछ नहीं कर सकते। अंदर आने के बाद टेरन डेजास से कहता है कि मैं टेरन ट्रेडिंग कंपनी की पावर का यूज करके डेस्टिनिया के साथ इस वॉर को खत्म करना चाहता हूँ। जिस पर डेजास कहती है कि क्या तुम तुम्हारी दौलत का इस्तेमाल करके वॉर खत्म कर पाओगे? तो टेरन कहता है कि हाँ, मेरी कंपनी है ही इतनी पावरफुल कि जब चाहे इस वॉर को रोक सकती है। और फिर वो डेजास को अपने डील के डॉक्यूमेंट्स देता है जिसमें लिखा था कि वॉर खत्म करने में मदद के बदले डेजास को उससे शादी करनी होगी। तो डेजास कहती है तो तुम मुझे अपनी वाइफ नहीं स्लेव बनाना चाहते हो, है ना? जिस पर टेरन कहता है कि मैं तो बस तुम्हारी खूबसूरती को अपने बस में करना चाहता हूँ, तुम इसे जो चाहे समझ सकती हो। आगे वो एक कर्स्ड नेकलेस निकाल कर देता है और कहता है कि इस नेकलेस को पहना कर मैं शादी पूरी करूंगा। उस कर्स्ड नेकलेस को देखकर वहां पर मौजूद सारे लोग शौक हो जाते हैं, क्योंकि वो कर्स्ड जो नेकलेस पर लगा हुआ था वो काफी ज्यादा पावरफुल था, जिसे खुद डेजास द डीमन लॉर्ड भी मिटा नहीं सकती है। जिस पर डेजास कहती है कि लगता है कि तुम पूरी तैयारी के साथ आए हो। तो टेरन कहता है कि यह तो बस मेरे तुम्हारे प्यार के लिए निशानी है। जिस पर डेजास कहती है कि मुझे इसके लिए सोचने का टाइम चाहिए। जिस पर टेरन कहता है कि मेरे पास तो काफी टाइम है, पर शायद तुम्हारे पास ज्यादा टाइम नहीं है, इसलिए सोच समझकर जवाब देना। अब इसके कुछ टाइम बाद व्लेड डेजास के रूम में आकर उससे कहता है कि आपको ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है, आपके लिए आपकी आर्मी और मैं हम सब मर मिटने के लिए तैयार हैं। जिस पर डेजास कहती है कि हाँ मुझे पता है और इसीलिए मैं मना नहीं कर सकती। तभी सीन टेरन की तरफ शिफ्ट होता है, जो कि एक आदमी से कहता है कि डेजास को कन्विंस करना काफी ज्यादा आसान था और लगता है कि तुम्हारी साजिश में साथ देना मेरे लिए फायदेमंद रहेगा। अभी डिमोनिक किंगडम हमारा है, पर हमें अपने उन आर्मर मैजिक सोल्जर को वापस बुला लेना चाहिए इससे पहले कि सच में वॉर शुरू हो जाए। जिस पर वो आदमी कहता है कि इसकी जरूरत नहीं है। तो टेरन कहता है कि ऐसा क्यों, तुम्हें डिमोनिक किंगडम चाहिए था और मुझे डीमन लॉर्ड। जिस पर वो आदमी कहता है कि यही मेरे मास्टर की इच्छा है। अब ये मास्टर बा कौन है और ऐसा क्यों चाहता है वो हमें आगे आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। इसके बाद डायरेक्ट हमें शादी का सीन दिखाया जाता है। शुभ लग्नम सावधानम, जहां पर काफी सारे नोबल्स और डीमंस आए हुए थे, यानी कि सारे डीमंस। तभी हॉल का दरवाजा खुलता है और डेजास व्हाइट ड्रेस पहनकर ब्राइड बनकर आती है। वो व्हाइट ड्रेस टेरन को काफी खूबसूरत लगती है। जिसके बाद प्रीस्ट उन्हें शादी के लिए वाव करने को बोलता है। तो टेरन कहता है कि मैं और डीमन लॉर्ड डेजास आज मास्टर सर्वेंट बनने का वाव करते हैं और टेरन ट्रेडिंग कंपनी अपनी पावर से इस दुनिया पर शांति बनाए रखने का प्रोमिस करती है। और फिर टेरन डेजास को वो नेकलेस पहनाने के लिए बाहर निकालता है, जिस पर डेजास पहले तो काफी ज्यादा हिचकिचाती है कि यार ये मैं क्या कर रही हूँ, लेकिन फिर इंसान और डीमंस के बीच शांति के बारे में सोचकर वो नेकलेस पहनने के लिए आगे बढ़ती है। यहाँ पर वो सोच रही थी कि काश मैं स्लेव बनने से पहले एक आखिरी बार सेट्सु को देख पाती। तभी वहां पर काफी बड़ा धमाका होता है। अरे अक्खी पब्लिक को मालूम है कि कौन आ गया, तुमको नहीं मालूम। और ये देखकर सभी नोबल्स भागने लगते हैं, ये सोचकर कि इंसानों ने हमला कर दिया है। लेकिन उस धमाके से यूकी बाहर निकलकर डेजास से कहता है कि मैं तुम्हें बचाने आ गया हूँ प्रिंसेस, जिसे देखकर डेजास पहचान जाती है कि यह तो सेट्सु है। तो यहाँ पर यूकी को देखकर टेरन अपने सोल्जर्स को उस पर अटैक करने के लिए कहता है, जिसे सुनते ही वो सोल्जर्स उस पर अटैक करने के लिए आगे तो बढ़ते हैं, लेकिन लेविया उन सबको अपने अटैक से रोक लेती है। तभी वो आदमी जो टेरन से पहले बात कर रहा था वो लेविया पर अपने शेडो मैजिक से अटैक कर देता है, जिसके कारण लेविया कहीं भी मूव नहीं कर पाती। और बस इसी मौके का फायदा उठाकर वो फिर से लेविया पर अटैक करके उसे इंजर्ड करने वाला था, लेकिन यूकी उसके अटैक को रोक लेता है और अचानक से उसके पीछे जाकर उसे एक भड़ंद देता है, जिससे वो आदमी दूर जाकर गिरता है। मगर फिर वो आदमी दोबारा खड़े होकर कहता है कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हीरो सेट्सु यहाँ आ जाएगा, मुझे इसकी खबर अपने मास्टर को जल्द ही देनी होगी। फिर वो आदमी सेट्सु पर अटैक कर देता है, तो सेट्सु उसके अटैक को अपने हाथों से रोक लेता है और फिर दोबारा से उसके पीछे जाकर उसे एक खतरनाक वाला भड़ंद देता है, तो वो फिर से दूर जाकर गिरता है। अब दो तीन भड़ंद खाकर वो आदमी कहता है कि मैं तुमसे फिर कभी लड़ूंगा, लेकिन अभी मास्टर को रिपोर्ट देना ज्यादा जरूरी है। और इतना कहकर वो आदमी वहां से दीवार तोड़कर चला जाता है। और तभी डेजास आकर यूकी को कसकर गले लगा लेती है और कहती है कि मैंने तुम्हें काफी मिस किया और तुम मुझे छोड़कर कहाँ चले गए थे, जिस पर यूकी कहता है कि ये तो काफी लंबी स्टोरी है, पर मुझे खुशी है कि तुम सही सलामत हो। इसके बाद जब यूकी टेरन के उन आदमियों के ऊपर से कपड़ा हटाता है तो वो गायब हो जाता है और डेजास कहती है कि ये कर्स एनर्जी से बने हुए सोल्जर्स हैं, जिस पर यूकी कहता है कि अगर ये कर्स एनर्जी है तो जरूर इसके पीछे टोमा होगा, क्योंकि सिर्फ वही ऐसा कर सकता है। जिस पर डेजास कहती है कि अगर ऐसी बात है तो डीमन लॉर्ड के नाते मैं तुम्हारी मदद करूंगी। जिस पर यूकी कहता है तो ठीक है, मैं यहाँ का काम तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूँ और मैं रेगुलस से मिलने जाता हूँ। जिस पर डेजास कहती है कि हाँ, बीस्टमैन के किंग रेगुलस से मदद मांगना हमारे लिए फायदेमंद रहेगा। उतने में ही वहाँ पर रूरी और व्लेड भी आ जाते हैं और रूरी यूकी से पूछती है कि क्या सब ठीक रहा, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ, मैंने सब संभाल लिया। और फिर रूरी अपने बैग से ब्रोश वाले बॉक्स को निकालकर यूकी को देती है और कहती है कि यह तुम्हें अपने हाथों से देना चाहिए। तो यूकी उस ब्रोश को निकालकर डेजास को पहना देता है, जिससे डेजास काफी खुश होती है और सोचती है कि फिर से सेटसु ने मुझे जीने का असली मतलब सिखा ही दिया है। इसके बाद यूकी लेविया के साथ जाने के लिए निकल रहा था तो डेजास कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ तो जाना चाहती हूँ, लेकिन अभी मैं अपनी जिम्मेदारी नहीं छोड़ सकती। तो यूकी उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहता है कि हाँ, एक बार सब सही हो जाए तो तुम जहाँ बोलोगी मैं वहाँ तुम्हें लेकर चलूंगा। तो व्लेड कहता है कि भले ही बाद में सब सही हो जाए, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि डीमन लॉर्ड अपना काम छोड़कर कहीं पर भी जा सकती है। तो लेविया कहती है कि तुम हमेशा कबाब में हड्डी क्यों बनते हो भाई, हमेशा डेजास पर काम का दबाव डालते रहते हो। यहाँ पर रूरी भी कहती है कि डीमन लॉर्ड ने मुझे यहाँ पर अपना खुद का शॉप बनाने की परमिशन दे दी है, अब मेरा खुद का शॉप बनाने का सपना पूरा हो जाएगा। तो डेजास कहती है कि तुमने मेरा कीमती ब्रोश मुझ तक पहुंचाया है, तो उसके लिए मैं इतना तो कर ही सकती हूँ। आगे व्लेड यूकी को उसकी मदद के लिए थैंक्स बोलता है और कहता है कि जब भी तुम्हें मदद की जरूरत होगी हम जरूर आएंगे। इसके बाद यूकी और लेविया बीस्ट किंगडम में जाने के लिए निकल जाते हैं। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें यूही की तरफ की स्टोरी दिखाई जाती है कि कैसे वो जब पहली बार यूकी से मिली थी तब वो उससे काफी रूड था, और जब यूही ने उसे उसके साथ खेलने के लिए बुलाया था तो उसने एक सिग्मा मेल की तरह उसके मुंह पे मना कर दिया कि मुझे नहीं खेलना। लेकिन वक्त के साथ यूकी उसके लिए थोड़ा पिघल गया और वो लोग काफी अच्छे दोस्त बन गए। और उसके साथ रहने के बाद ही यूही को पता चलता है कि यूकी असल में ना काफी काइंड और नेक दिल का इंसान है। एक दिन जब दोनों स्कूल से लौट रहे थे तब यूही यूकी से कहती है कि क्या तुम्हारे साथ रहने के लिए मुझे भी एक काफी हाई स्कूल में जाना होगा। पर यूकी के कुछ जवाब से पहले ही वो इस बात को टाल कर आगे चलने लगती है। लेकिन लड़कियों का तो आप जानते ही हो, वो आगे जाकर यूही से फिर से पूछती है कि मैंने अभी जो कहा था उसके बारे में तुम्हारा क्या कहना है। तो यूकी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें अपने हिसाब से एक आसान से स्कूल में जाने के लिए कोशिश करनी चाहिए। तुम्हें सिर्फ मेरे साथ रहने के लिए इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है, इससे तुम सिर्फ अपने लिए ही मुसीबत बढ़ाओगी। ये सुनकर यूही के मन में आता है कि शायद यूकी मेरे लिए कुछ भी फील नहीं करता है और उसको काफी बुरा लगता है और इसलिए वो वहां से चली जाती है। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि यूही पढ़ाई में काफी मेहनत करती है, लेकिन फिर भी उसके मार्क्स कुछ खास आते नहीं हैं। और जब वो रात में हताश होकर अपने रिजल्ट्स को लेकर घर जा रही थी, तभी वहां पर साइड में कुछ नल्ले बेरोजगार छपरी लड़के उससे कहते हैं कि मैडम लगता है तुम्हारे मॉक टेस्ट में काफी कम मार्क्स आई हैं, अगर ये तुमसे नहीं होता तो तुम हार मान लो और ये सब छोड़कर हमारे साथ मजे करो यार। पर तभी उसी टाइम पर अपने हीरो की एंट्री होती है और वो पीछे से उन लड़कों से कहता है कि ये लड़की मेरी बंदी है, इसलिए दफा हो जाओ यहाँ से। और ये सुनकर वो लड़के कहते हैं अरे यार मैडम तो बुक है ऑलरेडी, और वो वहाँ से चले जाते हैं। आगे यूही उससे पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, जिस पर यूकी कहता है तो आखिर तुमने क्या डिसाइड किया, वैसे भी वो लोग जो बोल रहे थे वो पूरी तरीके से गलत नहीं था, अगर तुमसे नहीं होता तो तुम्हें अपने आप पर इतना प्रेशर नहीं डालना चाहिए। ये सुनकर यूही कहती है भले ही लोग मुझे कुछ भी क्यों ना बोले, मैं फिर भी तुम्हारे साथ एक ही स्कूल में जाना चाहती हूँ। और इतना कहकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, जैसे कि वो पूरे दिल से यूकी के साथ ही जाना चाहती है। तो यूकी उसके सर पर हाथ रख के कहता है कि अगर यही तुम्हारा डिसीजन है तो मुझे भी तुम्हारी मदद करनी होगी, तो चलो ठीक है, फिर मैं तुम्हारी पढ़ाई में मदद करूंगा, लेकिन मैं तुम्हारे ऊपर रहम नहीं करने वाला हूँ। अगर तुम बाद में रोती भी हो तब भी मैं पिघलूंगा नहीं। और ये सुनकर यूही काफी ज्यादा खुश हो जाती है। यहाँ पर सीन कट होता है और हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर एल्का और ग्लेन सभी स्टूडेंट्स को मैजिक सिखा रहे थे। यहाँ पर जब कुछ गर्ल्स बस थोड़ा सा मैजिक करके खुश हो रही थी, तो वहीं यूही काफी शानदार मैजिक करके भी सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, जिसे देखकर एल्का भी उसकी काफी तारीफ करती है। इसके बाद ट्रेनिंग खत्म होने के बाद जब सारे स्टूडेंट जाते हैं, तब यूही भागते हुए एल्का और ग्लेन के पास आती है। वो उनसे कहती है कि आप लोग यूकी के पुराने दोस्त हो, है ना? जिस पर ग्लेन कहता है कि हाँ, हम यूकी के दोस्त हैं। और एल्का कहती है कि मैं आज भी उनकी काफी रिस्पेक्ट करती हूँ और उनके साथ मिलकर लड़ना चाहती हूँ। आगे एल्का यूही से पूछती है, लेकिन तुम यहाँ पर क्यों आई हो? जिस पर यूही पूछती है कि क्या आप मुझे स्पेशल ट्रेनिंग दे सकते हैं, क्योंकि मैं भी यूकी के साथ रहना चाहती हूँ। ये सुनने के बाद यूही और एल्का एक खुली जगह पर आते हैं, जहाँ एल्का कहती है कि इस शांति से भरी दुनिया को सेटसु समा ने ही बनाया है और वो अभी भी किसी न किसी जगह लड़ ही रहे होंगे ताकि वो इस दुनिया में शांति बनाए रखे, और उनके दोस्त होने के नाते हम तैयार खड़े हैं ताकि उनके एक इशारे पर हम एक्शन ले सकें। आगे यूही कहती है कि मेरे पास यूकी के साथ रहने का और उसके लिए कुछ भी करने का पक्का इरादा है, पर फिलहाल मेरे पास उतनी ताकत नहीं है, इसीलिए प्लीज आप मेरी मदद कीजिए। जिस पर एल्का कहती है कि अगर ऐसी बात है तो ठीक है, और इतना कहकर वो यूही का टेस्ट लेने के लिए उसके साथ फाइट करने के लिए आगे आती है। वो यूही पर अपने स्वॉर्ड से अटैक करने लगती है, पर यूही भी उन अटैक को ब्लॉक करती है। आगे एल्का जंप करके मैजिक से उसके ऊपर काफी सारे आइस से अटैक करती है, तो यूही भी उन्हें अपने फायर मैजिक से रोक लेती है और उसके बाद दोनों क्लोज कॉम्बैट करने लगते हैं। तभी एल्का पीछे से हटकर कहती है कि तुम पहले से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन गई हो। यहाँ आने वाला हर एक स्टूडेंट काफी टैलेंटेड है, लेकिन उनके बीच में तुम काफी ज्यादा टैलेंटेड हो। लेकिन फिर भी अगर तुम सेत्सु समा का साथ देना चाहती हो तो तुम्हारे अंदर एक चीज की कमी है। और इतना कहते से ही एल्का उसे अंडरग्राउंड टनल में लेकर जाती है और कहती है कि इस टनल में मॉन्स्टर्स भरे हुए हैं, तो कभी कभार हम इसे अपने सोल्जर्स की फाइनल ट्रेनिंग ग्राउंड की तरह भी यूज कर लेते हैं। अब डरावने मॉन्स्टर का नाम सुनकर तो यूही डर जाती है, क्योंकि वो अभी इसमें एक बच्ची है। तभी वहाँ पानी से एक काफी डरावना क्रोकोडाइल मॉन्स्टर बाहर निकलता है और एल्का वो यूही को उससे लड़ने के लिए आगे भेज देती है, लेकिन यूही अब भी उसे देखकर बहुत ज्यादा डर रही थी। तो एल्का उससे कहती है कि डरो मत, तुम्हारे पास उसे हराने की पूरी ताकत है। फिर हम देखते हैं कि जब वो मॉन्स्टर यूही पर अटैक करने वाला था, तभी यूही हिम्मत दिखाकर उस पर अपने फायर मैजिक से अटैक कर देती है, जिससे वो क्रोकोडाइल जलने लगता है। और ये देखकर यूही काफी खुश हो जाती है कि उसने तो एक मॉन्स्टर को हरा दिया। लेकिन तभी एल्का कहती है कि अपना ध्यान मत हटाओ, नजर हटी दुर्घटना घटी। और तभी हम देखते हैं कि वो मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है और वो यूही पर अटैक कर देता है, जिससे उसे काफी खतरनाक चोट भी आ जाती है। और ये देखकर फिर यूही दोबारा उस पर फायर मैजिक से अटैक कर देती है, जिससे वो मॉन्स्टर दूर जाकर गिरता है, पर वो अब भी जिंदा होता है। तो एल्का यूही से उसे खत्म करने के लिए कहती है, पर यूही ऐसा करने में हिचकिचाहट दिखाती है, जिस पर एल्का कहती है कि मैजिक पावर के मामले में तुम लगभग मेरी बराबरी कर सकती हो, लेकिन ये एक वॉर है, यहाँ अगर तुम दुश्मनों को खत्म नहीं करोगी तो वो तुम्हें खत्म कर देगा। इसीलिए अगर तुम्हें अपने लोगों को बचाना है तो दुश्मनों से लड़कर उन्हें मारना होगा, और तुम्हारे अंदर इसी चीज की कमी है। और इतना कहकर एल्का बिना कुछ सोचे समझे उस मॉन्स्टर को खत्म कर देती है और वहाँ से चली जाती है। यहाँ पर सीन कट होता है और अगले दिन यूही अपने रूम में बैठी हुई थी। तभी वहाँ पर थिया आकर उसकी चोट को हील करने लगती है और कहती है कि एल्का का तुम्हें ऐसे अचानक रियल बैटल में भेजना पागलपन था, जिस पर यूही कहती है कि आ, कोई बात नहीं, मैंने ही तो उनसे रिक्वेस्ट की थी। फिर थिया कहती है कि मैं तुम्हें भी हम में से एक समझती हूँ, क्योंकि हमें नहीं पता कि सेत्सु तुम्हारी दुनिया में कैसा था, पर वो तुम्हें भी वैसे ही देखता है जैसे वो हमें देखता है, और इसीलिए मैं समझ सकती हूँ कि एल्का ने ऐसा क्यों किया।
एल्का ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो तुम्हें सच में बराबर का मानना चाहती है, लेकिन तुम सेट्सु के साथ क्यों रहना चाहती हो? उसके पास रहने से तो तुम खतरे में आ सकती हो। तो यूही कहती है कि वो इसलिए क्योंकि यूकी ने सारी जिंदगी मेरी मदद की और इसलिए इस बार मैं उसकी मदद करना चाहती हूँ। तो थिया उसे गुड लक बोलकर वहाँ से निकल जाती है और हम देखते हैं कि एल्का ये सब डोर के पास खड़ी होकर सुन रही थी। थिया उसे कहती है कि तुम फिक्र मत करो, यूही एक स्ट्रॉन्ग लड़की है। जिस पर एल्का कहती है कि हाँ इतना तो मुझे पता है, वो अभी बैटल फील्ड में अपने आप को बचा सकती हैं, लेकिन अगर वो हमारे साथ लड़ती हैं तो पता नहीं उसे किस खतरे का सामना करना पड़ जाए। तो थिया पूछती है कि इसीलिए तुम्हें लगता है कि सेट्सु नहीं चाहता कि हम उसे ऐसे खतरे में डालें, है ना? जिस पर एल्का हाँ में जवाब देती है। तो थिया कहती है कि यह कैसी बात हुई, यह डिसाइड करने का हक ना ही हमारे पास है और ना ही सेट्सु के पास है, यह डिसीजन खुद यूही का है और इसीलिए हम बस उसके डिसीजन की रेस्पेक्ट कर सकते हैं। और इतनी समझदारी वाली बातें करके थिया वहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि ग्लेन को यूही काफी उदास खड़ी हुई दिखती है और इसीलिए वो उससे पूछता है कि क्या ये कल के बारे में है। दरअसल लोगों की जान लेने में हिचकिचाहट दिखाना एकदम नॉर्मल बात है, भले ही ये तुम अपने लोगों के लिए क्यों ना कर रही हो। तभी यूही पूछती है कि आप में यह करने की हिम्मत कैसे आई, जिस पर ग्लेन कहता है कि मैंने अपने लोगों को दर्द में देखने की जगह दूसरों को दर्द देना चूज किया, लेकिन ये सिर्फ मेरे लिए काम करता है और इसीलिए तुम्हें भी अपने लिए खुद ढूंढना होगा और शायद सेट्सु भी यही चाहता है। इसके बाद हम देखते हैं कि अगले दिन यूही काफी मेहनत से ट्रेनिंग कर रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने अपनी हिम्मत हासिल कर ली हो। और इसके बाद वो एल्का को लेकर फिर से उसी टनल के अंदर आती है। तो एल्का उससे पूछती है कि तुम यहाँ खुद से आई हो, तो क्या इसका मतलब तुमने अपना डिसीजन ले लिया? जिस पर यूही हाँ में जवाब देती है। और फिर जब मॉन्स्टर बाहर आता है तो यूही एल्का से कहती है कि प्लीज अब आप मेरे डिटर्मिनेशन को देखिए, और फिर वो उस मॉन्स्टर पर अटैक कर देती है जिससे वो मॉन्स्टर आग में जल जाता है। ये देखकर एल्का कहती है कि मैं तुम्हारी पावर और एक्यूरेसी को देखकर काफी इम्प्रेस हुई। तो यूही कहती है कि इतनी जल्दी नहीं, क्योंकि ये मॉन्स्टर अभी मरा नहीं है, मैंने बस इसे थोड़ी देर के लिए बेहोश कर दिया है और यही मेरा डिसीजन है कि कभी किसी की जान ना लेना, और इसीलिए मैं कभी किसी से हारूंगी भी नहीं और किसी की जान भी नहीं लूंगी। जिस पर एल्का कहती है कि तुम्हारा जवाब तो बिल्कुल सेट्सु समा जैसा है और मुझे तुम्हारा ये डिसीजन सुनकर काफी खुशी भी हुई, लेकिन इसके लिए तुम्हें काफी ज्यादा स्ट्रोंग बनना पड़ेगा। तो यूही कहती है कि हाँ मैं काफी स्ट्रोंग बनूंगी ताकि मैं यूकी और यहाँ बाकी सभी लोगों को बचा सकूं। इसके बाद हम देखते हैं कि ग्लेन सभी स्टूडेंट्स को बता रहा होता है कि किंग ने हमें ऑर्डर दे दिया है और इसीलिए हम अपने देश और उसके सिटीजन्स की रक्षा के लिए कल शाम को डिमोनिक नेशंस के लिए निकलेंगे। सब लोग फिजिकली और मेंटली तैयार हो जाओ। जिसे सुनने के बाद सारे स्टूडेंट्स वहां से जाने लगते हैं।
अकेली यूही ही ऊपर इन तीनों के पास आती है। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि यूकी और लेविया दोनों बीस्ट मैन कॉन्टिनेंट की तरफ जा रहे थे और इस दौरान लेविया एकदम आराम से फैल के सो रही थी और घचड़ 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 स्नैक्स खाए जा रही थी, जिसे देखकर यूकी कहता है कि तुम कुछ ज्यादा ही चिलनी लग रही हो और क्या तुम ऐसा कोई मैजिक नहीं कर सकती जिससे हम एक ही बार में वहां पहुंच जाएं। जिस पर लेविया कहती है कि क्या तुम ट्रांसफर मैजिक की बात कर रहे हो? तो यूकी कहता है कि हाँ मैं वो ही बोल रहा हूँ और तुम तो सी गॉड हो इसलिए इतना तो कर ही सकती हो। जिस पर लेविया कहती है अच्छा तो तुमने क्या सी गॉड को कोई जादू की छड़ी समझ रखा है कि कभी भी कोई भी मैजिक करा लो? ट्रांसफर मैजिक करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है, सालों की तैयारी और दुनिया भर का मैजिक पावर चाहिए होता है, ये सब इतनी आसानी से नहीं किया जा सकता। जिस पर यूकी कहता है कि हाँ वैसे तुम बोल तो सही रही हो, क्योंकि अगर ये इतना ही आसान होता तो कोई हॉर्स कैरेज से क्यों ही जाता। तभी अचानक से उनका कैरेज एकदम से ऊपर से नीचे हिल जाता है और पीछे से वहाँ दो डीमन लड़कियां उनके कैरेज के अंदर आती हैं। उनमें से एक लड़की का फेस देखकर यूकी उसे पहचान लेता है और कहता है कि काफी टाइम बाद मिले हैं रोतली अलीजे, जिसे सुनकर अलीजे रोते रोते कहती है कि मैं अब रोतलू नहीं हूँ, अब मैं बड़ी हो गई हूँ। अब इसके थोड़ी देर बाद यूकी अलीजे का इंट्रोडक्शन लेविया को देता है कि पिछली बार जब मैं समन हुआ था तो हमने थोड़े टाइम के लिए साथ में ट्रेवल किया था। तभी अलीजे बीच में कहती है और मैं मास्टर सेटसु की टॉप स्टूडेंट हूँ, जिस पर यूकी कहता है मैंने तुम्हें कभी भी अपना स्टूडेंट एक्सेप्ट नहीं किया था। तभी वो दूसरी लड़की कहती है कि हाँ हाँ ठीक है, मैं समझ गई कि वो मेरी सिस्टर का मास्टर है। तो लेविया उससे पूछती है कि तुम कौन हो, जिस पर वो लड़की कहती है कि मैं अमीली हूँ, अलीजे की छोटी बहन। तो यूकी अलीजे से पूछता है तो तुम्हारी एक छोटी बहन भी है, जिस पर अलीजे कहती है कि है तो नहीं, लेकिन सिचुएशन ऐसी बन गई थी कि हमें थोड़े टाइम तक साथ रहना पड़ा, तो वो मुझे बड़ी बहन बुलाती है। आगे फिर अलीजे यूकी से पूछती है कि वैसे मास्टर आप इतने सालों तक मुझे ऐसे अकेली छोड़कर कहाँ पर चले गए थे और ऐसे किसके साथ रंगरलियां मना रहे थे? और इसके बाद इस बात का जवाब पाने के लिए यूकी को चारों तरफ से सब लोग घेर लेते हैं। तो यूकी कहता है अरे रुको जरा, सब्र करो, अभी समझाता हूँ। और फिर यूकी उन्हें सब कुछ सच बता देता है। और फिर वो अलीजे से कहता है तो तुम भी हमारे साथ बीस्ट मैन कॉन्टिनेंट क्यों नहीं चलती, चलो हमारे साथ। जिस पर अलीजे पहले तो एकदम एक्साइटेड होकर हाँ कर देती है, पर फिर कहती है कि असल में अभी मैं एक सीरियस सिचुएशन में फंसी हुई हूँ। तभी अमीले कहती है कि आप सब मुझे माफ कर दीजिए, ये सब मेरी गलती है। और फिर अलीजे एक्सप्लेन करती हैं और यूकी से कहती हैं कि जब आप मुझे छोड़कर चले गए थे तब से मैं मॉन्स्टर से लड़ने का जॉब कर रही हूँ और एक दिन मुझे एक विलेज से ड्रैगन को मारने का ऑर्डर मिला था और वो बड़ा ही शांत और अच्छा विलेज था और उसी विलेज में मुझे एक घर में रहने के लिए दिया गया जहां मैं अमिले से मिली थी। और बातों बातों में अमिले उसे बताती है कि ये मेरे बड़े भैया का घर है और उनसे मैं दो साल पहले मिली थी। उन्होंने बोला था कि आज से हम एक फैमिली हैं, लेकिन फिर ड्रैगन, जब से वो ड्रैगन के साथ लड़ने के लिए गए तब से वो वापस ही नहीं आए। जिस पर अलीज़े कहती है कि मैं सोच रही हूँ कि जैसे ये मुसीबत खत्म होगी मैं यहाँ पर कुछ दिनों के लिए रहना चाहूंगी और तुम मुझे अपनी बड़ी बहन की तरह समझ सकती हो। अब यह सुनते से ही तो अमिले काफी ज्यादा खुश हो जाती हैं। वाह! यह सुनने के बाद फिर यूकी पूछता है कि क्या अमिले का भाई इसलिए गायब हो गया क्योंकि ड्रैगन ने उसे मार दिया? तो अलीजे बोलती है कि नहीं, बात कुछ अलग है। जब भी वो ड्रैगन अटैक करता है तो विलेज से कुछ लोग गायब हो जाते हैं, वो भी बिना किसी निशान के। पास्ट में मैं ड्रैगन को हराने के लिए तैयारी कर रही थी और इसलिए मैंने विलेज के सेफ्टी वार्ड्स को खोल दिया था ताकि जैसी ड्रैगन अंदर आए मैं उसे हरा दूं। ये देखकर अमीले कहती है कि ये आपके लिए काफी खतरनाक है। तो अलीजे उससे कहती है कि मुझे कुछ नहीं होगा, पर यहाँ जल्दी ड्रैगन आने वाला है, इसलिए तुम जल्दी से घर पर चली जाओ। जिसे सुनकर अमीले वहाँ से चली जाती है। इसके बाद जब ड्रैगन आता है तो अलीजे ड्रैगन से फाइट करती है और वो उस पर अपने स्वॉर्ड से अटैक करती है, जिससे वो ड्रैगन वहाँ से भाग जाता है और अलीजे उसे मारने के लिए उसके पीछे पीछे जाती है, पर वो ड्रैगन अचानक से कहीं गायब हो जाता है। और इसके बाद जब अलीजे विलेज में वापस आती है तो वो देखती है कि पूरा का पूरा विलेज ही गायब हो चुका है, सिर्फ अमिले को छोड़कर। और फिर अलीजे ने सोचा कि वो शहर में जाकर किसी को अमिले का ख्याल रखने के लिए दे देगी और फिर विलेज वालों को ढूंढेगी। और बस मैं इसे छोड़ने जा ही रही थी कि रास्ते में हमें तुम मिल गए। अब ये सारी बातें सुनकर यूकी कहता है कि मैंने ऐसा सब पहली बार सुना है, पर मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। इसके बाद ये सारी बातें सुनने के बाद पास में बैठी लेविया कहती है कि ये ना जरूर ज़ॉम्बीज ने किया होगा, जरूर वहाँ एक इविल नेक्रोमेंसर होगा जिसने सभी विलेजर्स को ज़ॉम्बी में बदल दिया होगा। और तो और वो ये भी कहती है कि वो ड्रैगन वो भी ना एक ज़ॉम्बी होगा, जिसे सुनकर यूकी उसके सर पर एक टपली मारता है और कहता है कि ये मजाक करने का टाइम नहीं है, अभी सीरियस बात करो। तो फिर लेविया कहती है कि अच्छा अच्छा ज़ॉम्बी नहीं तो ये जरूर किसी सी सेरिन मॉन्स्टर का काम होगा। जिस पर अमीले कहती है कि सी मॉन्स्टर के अंदर से तो बहुत गंदी बदबू आती है, इसलिए उन्हें पहचानना तो आसान होता है। मुझे नहीं लगता कि वहाँ पर सी सेरन मॉन्स्टर थी। हाँ लेकिन लेविया समा आपसे बिल्कुल भी बदबू नहीं आती है, इसलिए आप चिंता मत कीजिए। हाँ, अब इनकी बकचोदी इतनी काफी नहीं थी कि यूकी भी कहता है कि मुझे क्या लगता है ना दोस्तों, जरूर इसमें एलियंस का हाथ होगा। मेरी दुनिया में लोग कहते हैं कि वो लोग स्पेस से आते हैं और लोगों को किडनैप करके ले जाते हैं। जिस पर अब लेविया उसके सर पर टपली मारती है कि अब तुम क्या कर रहे हो, ये मजाक करना बंद करो, ये सीरियस सिचुएशन है। तो आगे यूकी कहता है कि अच्छा अच्छा, तो फिर हो सकता है कि ये ड्रैगन भी लेविया की तरह एक एडवांस स्पीशीज हो और इंसान में ट्रांसफॉर्म हो सकती हो। वो लेविया से पूछता है कि क्या तुम इंसानों को बिना किसी निशान के गायब कर सकती हो? जिस पर लेविया कहती है, ओ भाई साहब, मेरा नाम कहाँ बदनाम कर रहे हो, मेरा नाम बदनाम मत करो, मैं ऐसा वैसा नहीं कर सकती और ना ही कभी करूंगी। ये सुनकर अलीजे कहती है कि क्या लेविया एक ड्रैगन है? जिस पर लेविया ना में जवाब देती है। आगे वो पूछती है कि अगर ये ड्रैगन एग्जिस्ट करता है तो उसने अलीजे को गायब क्यों नहीं किया? तभी उनका कैरेज रुक जाता है क्योंकि आगे ब्रिज के ऊपर पानी निकल रहा था और वो पानी बहुत ज्यादा उफान मार रहा था। और फिर यूकी कहता है कि ये ड्रैगन बार बार क्यों अटैक कर रहा है? जिस पर लेविया कहती है कि शायद वो वहां पर मैजिक पावर से अट्रैक्ट हो रहा होगा। दरअसल इंसान के मैजिक पावर से मॉन्स्टर अट्रैक्ट हो सकते हैं, जैसे कि अगर तुम विलेज के अंदर मैजिक यूज करते हो तो कुछ मॉन्स्टर उस विलेज पर अटैक कर सकते हैं। जिस पर यूकी कुछ सोचता है और कहता है कि क्या ट्रांसफर मैजिक इसके लिए एकदम सही फिट नहीं बैठ रहा, उससे ड्रैगन अट्रैक्ट भी हो सकता है और लोगों को गायब भी किया जा सकता है, वो भी बिना किसी निशान के। आगे वो ये भी कहता है कि लोग ड्रैगन के अटैक के बाद गायब हुए हैं, पर क्या हो अगर असलियत में इसका उल्टा हो, ड्रैगन लोगों के गायब होने के बाद आया हो? इसका तो बस एक ही जवाब है कि उन लोगों को ट्रांसफर मैजिक से कहीं और ले जाया जा रहा है और जब भी ऐसा होता है तब ड्रैगन अट्रैक्ट होकर विलेज की तरफ आ जाता है। जिस पर अलीजे कहती है कि इसका मतलब कोई पास में छुपकर ये सब कर रहा है। जिस पर यूकी कहता है कि थोड़ा सोचो, ट्रांसफर मैजिक कोई आसान काम नहीं है, इसके लिए सालों की तैयारी चाहिए होती है। तो क्या कोई इस विलेज में दो साल पहले आया था? जिसे सुनकर अमीले कहती है कि क्या आप लोग मेरे ऊपर शक कर रहे हो? तो अलीजे कहती है कि नहीं नहीं सेटसु समा, ऐसा नहीं हो सकता है। जिस पर यूकी कहता है कि मेरा बस एक सवाल है, जब लेविया सेरेन की स्टोरी बता रही थी तब तुमने बोला था कि सी मॉन्स्टर में से एक बदबू आती है, ऐसा इसलिए क्योंकि वो अपने माना को कंट्रोल में नहीं रख पाते, लेकिन लेविया अलग है, वो एक परसेंट भी अपना माना लीक नहीं होने देती। तो तुम्हें ये कैसे पता चल गया कि लेविया कौन है? जिसे सुनकर अमिले एक अजीब सी स्माइल देकर कहती है कि ऐसा इसलिए क्योंकि मैं मॉन्स्टर को पहचानने में काफी अच्छी हूँ। और तभी देखते ही देखते कैरेज में एक धमाका होता है और अमीले उसी ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म होते ही वो यूकी पर अटैक करने लगती है, पर यूकी भी भागते हुए उसके अटैक को डोज कर लेता है। भागते भागते यूकी अलीजे को उसके साथ अटैक करने के लिए बोलता है, लेकिन वो ड्रैगन उन दोनों पर अटैक्स करने लगती है जिसे ये दोनों डोज कर रहे थे। मगर तभी अटैक करते करते ड्रैगन का पैर बारिश की वजह से फिसल जाता है तो यूकी ऊपर जंप करके लेविया को आवाज लगाता है। लेविया यूकी के स्वॉर्ड को और पावरफुल बना देती है जिससे यूकी ड्रैगन पर अटैक कर देता है, लेकिन ड्रैगन काउंटर अटैक करके बच जाता है और भागने की कोशिश करता है। तभी यूकी अलीजे को आवाज लगाता है और अलीजे उस ड्रैगन के सर पर स्वॉर्ड से अटैक कर देती है, जिससे उस ड्रैगन का वहीं पर खात्मा हो जाता है। इसके बाद लेविया अपने सी गोट फॉर्म में यूकी को अपने ऊपर लेकर सी पार करा रही थी। उनके साथ अलीजे नहीं होती है क्योंकि वो वापस उसी घर में जाती है जहां वो अमीले से मिली थी। तभी पीछे से अमीले आ जाती है और अलीजे उसे देखकर पूरी तरीके से शौक हो जाती है और वो फटाफट अपनी स्वॉर्ड निकाल लेती है। अमीले कहती है कि तुम्हें क्या लगा था मैं मर गई हूँ, तुम इतना भी पता नहीं कर पाई कि जिन्हें तुमने मारा था वो सिर्फ मेरा एक पेट था। फिर अलीजे पूछती है कि सारे विलेजर्स कहाँ पर हैं, जिस पर अमीले कहती है कि वो सब वो सब तो डोल्स बन गए हैं। उनके पास काफी स्ट्रॉन्ग मैजिक पावर था और इसलिए उन्हें वॉर के लिए मैजिक सोल्जर में बदल दिया गया है। पूरी आर्मी तैयार हो रही है भाई साहब इनकी। तो वो ये भी कहती है कि मेरा नाम अमिले नहीं बल्कि मॉन्स्टर मास्टर है और यह नाम मुझे टोमा समा ने दिया था। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम एक बीस्ट लड़की को देखते हैं जिसका नाम शिरोनिको होता है और हम इसे अपनी सीरीज में शीरो बुलाएंगे। आगे शीरो जैसे ही मार्केट से गुजरती है तो विलेज के सब लोग उसे अपनी अपनी शॉप से कुछ ना कुछ गिफ्ट दे रहे थे, जैसे कि कोई फिश देता है, कोई मीट देता है, कोई वेजिटेबल देता है, तो कोई फ्रूट्स देता है। शीरो उन्हें मना करने की कोशिश भी करती है पर वो लोग उसकी बात नहीं सुनते और उसे गिफ्ट लेने पर मजबूर कर देते हैं। तो शीरो कहती है कि अच्छा अच्छा ठीक है और वो थैंक्स कहकर सारे गिफ्ट एक्सेप्ट कर लेती है। इसके बाद जब शीरो सारा सामान लेकर घर पहुंचती है तो वहां उसकी बीमार बहन मिनी को होती है और वो शीरो को देखकर कहती है कि वाह दीदी, आज भी लोग आपसे काफी प्यार करते हैं। तो शीरो कहती है कि हाँ, लेकिन हम जो खाना नहीं खा पाएंगे मैं उसे जरूरतमंदों को दे दूंगी। जिस पर मिनी को भी कहती है कि हाँ ये अच्छा आइडिया है। तभी मिनी को काफी जोर से खांसने लगती है।
शीरो उसे जल्दी से मेडिसिन दे देती है और उसे हक करके कहती है कि तुम चिंता मत करो, मैं जल्दी ही तुम्हें ठीक कर दूंगी, हिम्मत रखो। और हम देखते हैं कि वहां पर ऐसी मेडिसिन की काफी सारी बोतलें रखी हुई थी जो कि खत्म हो चुकी थी। मिनी को भी रोते हुए कहती है कि हाँ, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी दी। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और हम यूकी और लेविया को देखते हैं। वो दोनों पगलेट बीस्ट कॉन्टिनेंट के अंदर आ चुके थे और रॉयल कैपिटल में जाने के लिए बोट मांग रहे थे, पर वह आदमी उन्हें मना कर देता है और कहता है कि तुम ऐसे अचानक से कहीं से आकर बोट नहीं मांग सकते भाई। तो फिर यूकी लेविया की तरफ देखकर कहता है, तुमने सुना ना, अब तुम्हें ही हमें आगे लेकर जाना होगा। जिस पर लेविया गुस्सा होकर कहती, ओ बॉय साहब क्या भूल गए लगता है, शायद तुम भूल गए, तुम पिछले तीन दिनों से मेरे ही ऊपर बैठ के आ रहे हो और फिर से मुझसे बोल रहे हो। यूकी कहता है कि माफ करना यार, पर सिर्फ तुम ही तो हो जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूँ। और फिर वो उसके सर पर हाथ फेर कर कहता है, मैंने तुमसे काफी काम करवाया है ना, प्लीज मुझे माफ कर देना। जिसे सुनकर बेचारी लेविया पिघल जाती है और कहती है, हाँ ठीक है ठीक है, ज्यादा नाटक मत करो, लेकिन हम कल सुबह तक रेस्ट करेंगे, उसी के बाद हम जा सकते हैं। तभी पीछे से वो आदमी कहता है कि कल कल सुबह तक तो ये बोट भी अवेलेबल हो जाएगी भाया। जिस पर यूकी तुरंत उसे थैंक्स बोलता है और कहता है कि हाँ चलो फिर तो बोट में ही चलते हैं। तो लेविया गुस्से में कहती है, बड़ा अजीब आदमी यार, मेरी फीलिंग्स की कोई कदर ही नहीं है। इसके बाद हम शीरो को देखते हैं जो कि एक शॉप से अपनी बहन के लिए मेडिसिन बाय कर रही थी। शीरो उस शॉपकीपर लेडी को थैंक्स बोलते हुए कहती है कि हमेशा मेरे लिए इतनी एक्सपेंसिव मेडिसिन ढूंढने के लिए आपका शुक्रिया। जिस पर शॉपकीपर कहती है कि मैं ये तुम्हारे लिए कभी भी कर सकती हूँ और वैसे भी तुम अपनी बहन के लिए काफी मेहनत करती हो। यहाँ पर वो ये भी कहती है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक नया काम है, पर यह काफी ज्यादा खतरनाक हो सकता है। इतना कहकर वो उसे यूकी की एक तस्वीर दिखाती है। ये देखकर शीरो पूछती है कि क्या मुझे इसे मारना होगा, जिस पर शॉपकीपर कहती है कि अगर तुमने ये जॉब पूरी कर ली तो तुम्हें काफी सारे पैसे मिलेंगे, तुम्हें अपनी लाइफ में फिर कभी पैसे के लिए काम नहीं करना होगा, साथ ही में तुम्हें मेडिसिन के लिए भी फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। तभी पीछे से यूकी और लेविया अंदर आते हैं तो शॉपकीपर उनसे पूछती है, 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 क्या आप लोग यहाँ रहने के लिए रूम ढूंढ रहे हो? जिस पर यूकी कहता है कि हाँ, दो लोगों वाला रूम सिर्फ एक रात के लिए। तभी शीरो वहां से अपना फेस छुपाकर बाहर चली जाती है और जाते जाते वो यूकी को भी देख लेती है। अगली सीन में मिनी को और शीरो डिनर कर रहे थे, जहां मिनी को शीरो को देखकर पूछती है कि दी तुम काफी खोई खोई लग रही हो, कोई बात है क्या? जिस पर शीरो कहती है कि नहीं, मुझे बस आज रात एक काम मिला है, इसीलिए तुम मेरे बिना ही सो जाओ। तो वहीं यूकी और लेविया अपने रूम में आराम से सो रहे थे और रूम के बाहर शॉपकीपर और शीरो तैयार खड़े थे। शॉपकीपर शीरो से पूछती है कि क्या तुम अब भी हिचकिचा रही हो, जिस पर शीरो कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, मैंने अपना फैसला कर लिया है। और एक और बात, क्या मैं आपको दीदी बुला सकती हूँ? क्योंकि सिर्फ आप ही की वजह से हम जैसे अनाथ बच्चे अभी तक सरवाइव कर सके, और सिर्फ मेडिसिन की बात नहीं है, आपने हमेशा हमारा ख्याल रखा है, इसलिए आप मेरे लिए एक बड़ी बहन जैसी हो। और मैं तो ये सोच रही थी कि जब मुझे इस काम के लिए पैसे मिल जाएंगे तब हम तीनों कहीं दूर चले जाएंगे और वहाँ शांति से रहेंगे। जिस पर शॉपकीपर शीरो के सर पर हाथ रखकर कहती है कि तुम मुझे जो चाहो बुला सकती हो और मुझे भी तुम्हें छोटी बहन बनाकर बहुत खुशी हुई। अब तुम जाओ और ये काम पूरा करके आओ ताकि मिनी को खुश रह सके। ये सुनकर शीरो काफी ज्यादा खुश हो जाती है और फिर शॉपकीपर उसे यूकी और लेविया के रूम की कीज देती है। इसके बाद शीरो धीरे से रूम में जाकर देखती है जहां यूकी और लेविया दोनों सो रहे थे और यही मौका देकर वो उन पर अटैक कर देती है। लेकिन ये सिर्फ यूकी का एक इल्यूजन था। अरे अपना यूकी कोई कच्चा खिलाड़ी है क्या? और तभी यूकी अचानक से उसके पीछे से आकर उसे एक किक मारता है जिससे शीरो खिड़की तोड़कर बाहर निकल जाती है। और फिर यूकी नीचे जंप करके उससे पूछता है कि क्या तुम टोमा के लिए काम करती हो, जिस पर शीरो कहती है कि मुझे नहीं पता तुम क्या बोल रहे हो, पर मुझे तुम्हें खत्म करना ही होगा। इतना कहकर वो अपने हाथों को पंजों में ट्रांसफॉर्म कर लेती है और ऊपर जंप करके यूकी पर मैजिक से अटैक कर देती है। लेकिन यूकी अपना खिलाड़ी उसके मैजिक को आराम से रोक लेता है और उसके पास जाकर चिल्लाते हुए कहता है कि टाउन के बीच में अगर तुम्हारा अटैक ब्लास्ट हो जाता तो वो काफी डेंजरस होता। और इतना कहकर वो उसे एक जोरदार थप्पड़ लगा देता है जिससे शीरो दूर जाकर गिरती है और बेहोश हो जाती है। और तभी यूकी और लेविया देखते हैं कि उसके ऊपर कर्स मैजिक यूज किया गया है और ये सब दूर से शॉपकीपर होते हुए देख रही थी। मुझे तो ये विलन लग रही है। खैर इसके कुछ टाइम बाद जब शीरो की आंखें खुलती हैं तो वो अपनी आंखों के सामने यूकी को देखती है और उसको देखते ही वो उसके ऊपर अटैक करने ही वाली होती है कि तभी मिनी को उसे रोक लेती है और कहती है कि दी इन लोगों को तुम बेहोश मिली थी और इसीलिए वो लोग तुम्हें यहाँ पर लेकर आए हैं। और तभी यूकी शीरो को इशारा करके बता देता है कि उसने मिनिको को झूठ बोला है और इसीलिए फिर शीरो भी यूकी को थैंक्स कहती है। आगे यूकी कहता है कि मैं तुम्हारी सिचुएशन समझ गया हूँ, तुम अपनी सिस्टर के खातिर डेंजरस काम करती हो, है ना, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि मिनिको को कोई बीमारी नहीं हुई है। और इतना कहकर वो मिनिको के नेकलेस पर अपना एक मैजिक करता है जिससे मिनिको की पूरी बॉडी से ब्लैक स्मोक निकलने लगता है। और फिर यूकी कहता है कि ये कर्स्ड मैजिक है, ये कोई बीमारी नहीं है बल्कि पावरफुल कर्स मैजिक है। ये सुनकर शीरो यूकी से पूछती है कि, कि, कि क्या मेरी बहन ठीक हो सकती है? प्ली, प्लीज मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ, प्लीज मिनिको को बचा लीजिए। तो यूकी उससे कहता है कि हाँ तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी बहन को बचा लूंगा। इसके बाद हम देखते हैं कि यूकी अपने मैजिक से वहाँ एक ग्लूटन नाम के स्वॉर्ड को समन करता है और फिर वो स्वॉर्ड से कहता है कि ग्लूटन इस कर्स को खा जाओ, और तभी उस स्वॉर्ड का मुंह खुलता है भागड़ाक, और वो उस कर्स को एब्जॉर्ब करने लगता है। मगर तभी पीछे से कोई यूकी पर एक नाइफ फेंक देता है, लेकिन शीरो उसके सामने आकर यूकी को बचा लेती है। और यह अटैक करने वाला और कोई नहीं बल्कि वो शॉपकीपर होती है, जिसे शीरो अपनी बड़ी बहन मानती थी। ले आ गई ना खेमड़ी, मेरे को लग ही रहा था। आगे शॉपकीपर शीरो से कहती है कि ना ही सिर्फ तुम मेरा ऑर्डर पूरा करने में नाकामयाब हुई, लेकिन अब तुम टारगेट को भी बचा रही हो। यहाँ यूकी सोचता है कि अभी मैं बीच में ग्लूटन को नहीं रोक सकता। तभी शॉपकीपर कहती है कि हीरो सेट्सु, मैं तुम्हें पकड़कर अपने कब्जे में करने वाली हूँ। लेकिन तभी लेविया उस पर वाटर से अटैक करके उसे घर से दूर फेंक देती है। तो यूकी लेविया से कहता है कि ये लड़की ना काफी स्ट्रोंग है, क्या तुम इसे अकेले संभाल लोगी? जिस पर लेविया कहती है कि तुमने मुझे समझ क्या रखा है, मैं गॉड ऑफ सी हूँ। तभी शॉपकीपर लेविया पर अपने नाइफ्स फेंकती हैं, पर लेविया अपने वाटर मैजिक से उन्हें रोक लेती है। आगे शॉपकीपर कहती है कि तुम सी गॉड हो तो क्या हुआ, ये सी नहीं है और इसीलिए तुम अपनी पूरी पावर का यूज तो कर ही नहीं सकती। और इतना कहकर वो वहाँ पर अपने काफी सारे क्लोन्स बनाकर लेविया को घेर लेती है और चारों तरफ से उसके ऊपर अटैक कर देती है। लेकिन लेविया एक स्माइल देकर उसके सारे क्लोन्स को एक साथ खत्म कर देती है और कहती है, अरे ओ बुड़बक, तुमने हमें समझ कहाँ रखा है, जहाँ पर हम खड़वा होते हैं वहीं पर ये सीवा शुरू होता है, समझेगा? और फिर वो उस पर एक आखिरी अटैक करके उसे हरा देती है। आगे लेविया उससे पूछती है कि टोमा क्या हासिल करना चाहता है, अगर तुम सच सच बता दोगी तो मैं तुम्हारी जान नहीं लूंगी। जिस पर वो शॉपकीपर कहती है कि अपनी जान के लिए भीख मांगना पड़े, इतने बुरे दिन भी नहीं आए हैं। तभी शीरो आकर उससे पूछती है कि दीदी आपने ऐसा क्यों किया, जिस पर शॉपकीपर जवाब देती है कि तुम तो काफी बड़ी बेवकूफ हो जो मुझे दीदी बुलाती हो, तुम जैसी घटिया लड़की से इतना छोटा सा काम भी नहीं हुआ तो तुम मुझे दीदी कैसे बुला सकती हो। इसके बाद लेविया उसे खत्म करने ही जा रही थी, लेकिन फिर तभी शॉपकीपर कहती है कि टोमा समा का गोल इस दुनिया का गॉड बनकर दुनिया की हर एक स्पीशीज को जड़ से खत्म कर देना है और हम सब उनके सोल्जर्स हैं और वो अपना गोल पूरा करके रहेंगे। इतना कहकर शॉपकीपर पर्पल कलर का गोला निकालकर फुर्र वहां से गायब हो जाती है और तभी वहां पर यूकी भी आ जाता है। मिनिको भागती हुई शीरो को हग कर लेती है और मिनिको को ठीक देखकर वो दोनों रोने लगते हैं। आगे फिर यूकी कहता है कि अगर टोमा अभी भी गॉड बनना चाहता है तो मुझे उसे कुछ भी करके रोकना ही होगा। इसके बाद अगले दिन यूकी और लेविया बोट से जा रहे होते हैं, जहां यूकी कहता है कि किसने सोचा था कि हम फिर से बीस्ट किंग के साथ मिलकर लड़ेंगे। और तभी वो लोग वहाँ साइड में शीरो और मिनिको को देखते हैं। वो दोनों यूकी से कहते हैं कि अगर तुम लोग फाइट करने जा रहे हो तो हमें भी साथ लेते हुए चलो, हम भी आपकी मदद करना चाहते हैं। और वैसे भी अगर तुम लोग रॉयल कैपिटल रेकडम में जा रहे हो तो साथ में एक बीस्ट मैन को लेकर जाना चाहिए। तो ये सुनकर यूकी और लेविया मान जाते हैं और वो लोग साथ में बोट में जाने लगते हैं। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में बीस्ट किंग और उनके सभी एम्प्लॉय मीटिंग कर रहे थे, जहां पर सब लोग बहस कर रहे थे कि उन्हें हमला होने का इंतजार नहीं करना चाहिए बल्कि सामने से हमला करना चाहिए। और ये बहस काफी देर तक चलती है, जिसे किंग बैठे-बैठे सुन रहा था। तभी उनकी बेटी रोआ को कुछ फील होता है और इसीलिए वो भागते हुए वहाँ से बाहर जाती है। इधर उनके पेड़ वाले महल के बाहर हम देखते हैं कि यूकी, लेविया, शीरो और मिनिको रॉयल कैपिटल में पहुंच चुके थे, लेकिन वो गार्ड साला उन्हें अंदर नहीं आने दे रहा था क्योंकि वो यूकी को नहीं जानते थे। तभी शीरो और मिनिको कहती है कि ये हमारे मास्टर हैं, इसीलिए प्लीज इन्हें अंदर जाने दीजिए। लेकिन वो गार्ड कहते हैं कि मास्टरों के कोई भी हो, ये अंदर नहीं जा सकता। तभी एकदम से उस महल के ऊपर से रोआ कूद कर सेटसु सेटसु चिल्लाकर उन गार्ड के ऊपर कूद जाती है। बंदरिया ही है एक नंबर की। और उसके पास जाकर कहती है ये खुशबू, ये प्रेजेंस, पर तुम दिखने में थोड़े अलग लग रहे हो, लेकिन कोई शक नहीं है कि तुम सेटसु ही हो। तो यूकी भी उसे देखकर कहता है कि हाँ, और तुम भी बिल्कुल नहीं बदली रोआ। शीरो और मिनी को प्रिंसेस रोआ को ऐसे देखकर काफी शौक थे। इसके बाद रोआ यूकी को हग करती है और कहती है कि मैंने तुम्हें काफी मिस किया। और इतना कहकर वो उसके पीछे अपने बड़े-बड़े नाखून निकाल लेती है और उस पर अटैक करने ही जा रही थी कि यूकी उसे पकड़कर नीचे पटक देता है और कहता है कि बेटा चाहे कितना भी बड़ा हो जाए, बाप से नहीं जीत सकता, समझ में आया क्या? तो रोआ कहती है कि तुम आज भी उतने ही स्ट्रोंग हो, अच्छी बात है। इसके बाद वो सब लोग मिलकर अंदर जाते हैं, जहां रोआ यूकी का हाथ पकड़कर चल रही थी। वो कहती है कि मैंने सुना था कि तुम अचानक से गायब हो गए थे और इसीलिए मैं डर गई थी, और अगर तुम वापस आ गए थे तो सीधा मेरे पास आना चाहिए था ना। तो यूकी कहता है माफ करना, काफी सारी प्रॉब्लम्स चल रही थी। और फिर यूकी रोआ को एक बिल्ली की तरह सहलाने लगता है, जिससे रोआ को काफी अलग ही मजे आने लगते हैं। तभी सामने से किंग भी बाहर निकलकर सेटसु सेटसु चिल्लाते हुए आता है और उसके ऊपर कूद जाता है और सेटसु उन्हें भी यहाँ पर धोबी पछाड़ दे देता है, जिस पर किंग हंसते हुए कहता है अह, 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 तुम आज भी उतने ही स्ट्रोंग हो। क्या ये बाप बेटी दोनों एक जैसे ही क्या रहे? मुझे मेरे साथी से यही उम्मीद थी, लेकिन तुम काफी अलग दिख रहे हो सेटसु, पर तुम्हारी खुशबू और तुम्हारे प्रेजेंस से पता चल रहा है कि तुम वही हो। आगे किंग कहता है कि चलो तुम्हारे आने की खुशी में सारी रात दारू पी के पार्टी करते हैं। ये लड़के भी ना बस। <laughs> दारू दारू दारू। जिस पर यूकी कहता है कि वो सब तो होता रहेगा, लेकिन मुझे अभी एक काफी जरूरी बात करनी है। तो किंग पूछता है कि क्या ये ह्यूमंस और डीमंस के बीच में होने वाले वॉर के बारे में है, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ, टोमा जिंदा है और इसके पीछे उसी का हाथ है और वो सबको मारने की कोशिश कर रहा है। तो किंग कहते हैं कि मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा, जिस पर यूकी कहता है कि नहीं, आप नहीं चल सकते, टोमा शायद यहाँ भी अटैक कर सकता है और इसीलिए आपका यहाँ रहना ज्यादा जरूरी है। तभी रोआ कहती है कि अगर ऐसी बात है तो मेरे पापा के बदले मैं जाऊंगी। तो किंग कहता है कि हाँ, वैसे भी मेरी जगह पर अगर कोई जा सकता है तो वो सिर्फ रोआ ही है। तभी वहाँ पर एक लड़का आकर किंग को रोक लेता है और कहता है कि ह्यूमंस और डीमंस दोनों हमारे दुश्मन हैं और अभी जब हमारा देश भी खतरे में है तो हम उन्हें कोई मदद कैसे दे सकते हैं। और फिर उसका इंट्रोडक्शन होता है कि मैं रोगा हूँ, आर्मी का कमांडर और रोआ का फियोन्से, जिस पर रोआ काफी जोर से सर हिलाकर इनकार कर देती है, नहीं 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 नहीं, ये नहीं है। आगे किंग उससे कहता है कि तुम्हारी बात भी सही है, लेकिन ये मेरा दोस्त हीरो सेट्सु है, जिस पर रोगा कहता है कि ये वही हीरो है जो पाँच साल तक गायब हो गया था, तो इसका क्या सबूत है कि ये अब भी हमारी साइड में है। इस पर किंग कहते हैं कि हाँ, तुम्हारी बात में दम तो है, इसीलिए हम इस आर्ग्यूमेंट को हमारे तरीके से सोल्व करेंगे। जिसके बाद रोगा यूकी से कहता है कि मैं तुम्हें लड़ने के लिए चैलेंज करता हूँ, जिसे सुनकर किंग कहते हैं कि हाँ, मैं इस लड़ाई को अप्रूव करता हूँ और जो ये फाइट जीतेगा उसे रोआ के साथ शादी करने को मिलेगा। हैं? यूकी मन में कहता है कि इसमें रोआ की शादी की बात कहाँ से आ गई भाई। तभी सीन कट होता है और हम किंग और यूकी को बात करते हुए देखते हैं, जहां किंग कहता है कि माफ करना सेट्सु, मगर हम बीस्ट मैन को लड़ाई के अलावा किसी और तरीके से समझाना मुश्किल है, लेकिन अगर तुम ये लड़ाई जीत जाते हो तो एक तीर से दो शिकार कर लोगे, तुम्हें मिलिट्री सपोर्ट और रोआ दोनों मिल जाएगी। हा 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 हा। ये सुनकर शीरो काफी ज्यादा जेलस फील करती है क्योंकि वो रोआ के जगह पर होना चाहती थी, जिस पर पास ही में बैठी लेविया कहती है कि सब मोह माया है, पाँच साल बीत गए लेकिन कुछ भी नहीं बदला। तो वहीं रात में रोआ रोगा के रूम में जाकर उससे कहती है कि सेट्सु काफी ज्यादा ताकतवर है, तुम उसे बिल्कुल भी नहीं हरा पाओगे। जिस पर रोगा कहता है कि मैं एक वॉरियर हूँ, मुझे ये बात पता है, लेकिन मैं अब इससे पीछे नहीं हट सकता और वैसे भी मेरे पास जीतने का चांसेस है। और फिर वो अपने हाथ पर बने एक निशान को दिखाकर कहता है कि ये मुझे एक मेज ने दिया था और इसकी मदद से मैं काफी ज्यादा स्ट्रोंग बन सकता हूँ। किंग को शायद ये पसंद ना आए, लेकिन तुम्हें बचाने के लिए मुझे ये मंजूर है। और ये सुनने के बाद रोआ वहाँ से चली जाती है। इसके बाद अगले दिन यूकी और रोआ की फाइट स्टार्ट होती है। यहाँ पर किंग रूल्स बताते हुए कहते हैं कि ये मैच तब खत्म होगा जब दोनों में से कोई लड़ने की हालत में नहीं होगा या सरेंडर कर देगा।
और फिर वो मैच स्टार्ट करने का सिग्नल दे देते हैं। अब जैसे ही मैच स्टार्ट होता है, रोगा तुरंत यूकी पर अटैक कर देता है, पर यूकी उसके अटैक से आराम से बच जाता है। ये देखकर रोगा उसके ऊपर एक और अटैक कर देता है तो यूकी उसे अपने हाथों से ही रोक लेता है। ये देखकर रोगा दंग रह जाता है कि यार ये तो सच में पावरफुल है और इसीलिए फिर वो अपने बीस्ट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। लेकिन अगले ही पल यूकी उसकी पूंछ को पकड़कर जमीन पर फिर से पटक देता है। अब गिरने के बाद रोगा फिर से उठने की कोशिश करता है, पर यूकी उससे कहता है कि अब बस करो, मैं तुम्हारे बीस्ट मैन प्राइड को और हर्ट नहीं करना चाहता हूँ। यह सुनने के बाद रोगा काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है और कहता है कि तुम्हारा मतलब कि मैं इस लायक भी नहीं हूँ कि तुम मुझे हरा सको। तभी उसका मार्क चमकने लगता है तो यूकी उससे कहता है कि क्या तुम्हें अपनी कमजोरी पर गुस्सा आ रहा है। और ये सुनते से ही रोगा को पाँच साल पहले की बात याद आ जाती है, जब वो यूकी और रोआ को ट्रेनिंग करते हुए देख रहा था और रोआ सिर्फ यूकी को ही अपना मास्टर मानना चाहती थी और इसके कारण उसे काफी ज्यादा जेलसी और गुस्सा आ रहा था। आगे प्रेजेंट में वो गुस्से में कहता है कि मैं यहाँ पर हार नहीं सकता और इतना कहते ही उसके अंदर से कर्स मैजिक का ओरा निकलने लगता है और उससे वो काफी ज्यादा स्ट्रोंग बन जाता है। और इतना स्ट्रोंग बनने के बाद वो अचानक से यूकी पर अटैक कर देता है, जिससे यूकी दूर जाकर गिरता है। यह देखकर किंग सब लोगों को वहाँ से जाने के लिए कहता है कि अब बात बिगड़ चुकी है। यहाँ पर लेविया यूकी को उसकी स्वॉर्ड दे देती है। आगे जब फिर रोगा उस पर अटैक करने जा रहा था तो यूकी उसका हाथ काट देता है, पर तभी वहाँ पर उसका नया हाथ आ जाता है। अब तो रोआ भी उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है, पर रोगा उस पर भी अटैक कर देता है, लेकिन टाइम रहते यूकी उसे बचा लेता है, जिस पर रोआ कहती है कि मुझे ही उसे अपने हाथों से मारना होगा बीस्ट मैन की प्राइड के नाते, जिस पर यूकी कहता है कि वो सिर्फ उस कर्स मैजिक से कंट्रोल हो रहा है और इसीलिए मैं उसे मारना नहीं चाहता। तो रोआ पूछती है कि तो फिर तुम्हारे पास कोई प्लान है, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ प्लान तो है, लेकिन यह काफी खतरनाक हो सकता है क्योंकि उस दौरान मैं एकदम डिफेंसलेस रहूंगा। तो रोआ कहती है कि तुम फिक्र मत करो, उस दौरान मैं तुम्हें बचाऊंगी। अब ये सुनकर यूकी तुरंत ग्लूटन मैजिक को समन करने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर चारों तरफ धुआं हो जाता है, रोगा की नसें फटने लगती हैं और उसमें से खून निकलने लगता है और फिर अचानक से रोगा का सर फट जाता है और उसके अंदर से टोमा निकलता है। वो यूकी को देखकर कहता है, काफी दिनों बाद मिले सेट्सु, मैंने तुम्हें काफी मिस किया। फिक्र मत करो, मैंने इसे मार दिया है क्योंकि तुम इस पर अपना कीमती मैजिक पावर वेस्ट करने जा रहे थे। और माफ करना, मैं तुमसे सिर्फ एक शेडो बनकर मिल रहा हूँ, पर तुम्हें देखकर मुझे काफी खुशी हुई। तभी रोआ कहती है कि क्या वो तुम ही थे जिसने रोगा की ये हालत की है, जिस पर टोमा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि मेरे और सेट्सु के बीच में बोलने की हिम्मत कैसे हुई। और इतना कहकर वो उस पर अटैक करने जा ही रहा था कि यूकी उसे रोक लेता है और कहता है कि रोआ को कुछ मत करो टोमा, जिस पर टोमा कहता है कि तुम उस लड़की के लिए मेरे ऊपर हमला करोगे, फिर से तुम मेरी जगह किसी और को प्रोटेक्ट करोगे। तुमने तो मुझसे प्रॉमिस भी किया था, पर फिर भी, लेकिन कोई बात नहीं, मैं फिर भी तुम्हें खुश करूंगा। मैं सारे ह्यूमंस, डीमंस और बीस्ट मैन को खत्म कर दूंगा ताकि कोई हमारे बीच ना आ सके। यह सुनकर यूकी कहता है कि अपना मुंह बंद रखो, अगर तुम मासूम लोगों की जान लोगे तो मैं फिर से तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। जिस पर टोमा कहता है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुम सबको बचा सकते हो? वॉर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और इस बार मैं तुम्हें अपना बना कर रहूंगा। इतना कहते सी टोमा वहां से गायब हो जाता है, जिसके थोड़े टाइम बाद किंग यूकी से माफी मांगते हैं और कहते हैं कि माफ करना, मुझे इस लड़ाई को अप्रूव ही नहीं करना चाहिए था। तो यूकी कहता है कि ये तुम्हारी गलती नहीं है, वैसे भी टोमा आने ही वाला था और हम बाद में इन सब का शोक मना लेंगे, पर अभी इसके लिए टाइम नहीं है। हम अभी फॉरेन डिमोनिक कॉन्टिनेंट के लिए निकलने वाले हैं टोमा को रोकने के लिए। जिस पर किंग कहते हैं कि ठीक है, मैं एक शिप तैयार करता हूँ और हमारी आर्मी भी जितना जल्दी हो सके वहाँ पहुँच जाएगी। इसके बाद यूकी रोआ के पास जाता है, जो कि वहीं पर खड़ी थी जहां रोगा की मौत हुई थी। यूकी उससे पूछता है कि क्या तुम ठीक हो? तो वो हंसते हुए कहती है कि हाँ बिल्कुल, तुमने मुझे समझ क्या रखा है, और वैसे भी अभी दुखी होने का टाइम नहीं है। जिस पर यूकी कहता है कि हाँ तुम सही कह रही हो, और फिर वे लोग वहां से जाने लगते हैं, जिसके साथ ही ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। बुद्धि विवेका। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें 10 साल पहले की स्टोरी दिखाई जाती है, जहां पर दो लड़कों को ह्यूमंस ने फैंटेसी वर्ल्ड में समन किया था। उनमें से एक यूकी था जिसका नाम पिछली लाइफ में सेटसु था, और दूसरे लड़के का नाम था टोमा। उन दोनों को देखकर किंग और बाकी सभी लोग खुश हो जाते हैं और उन्हें हीरोज कहकर बुलाते हैं, जिन्हें गॉड ने उनकी मदद करने के लिए भेजा है। जिसे सुनकर सेटसु एके यूकी कहता है कि ये सब क्या बकवास कर रहे हो, हम अभी अभी अचानक से ऐसे समन हुए हैं और हमें कोई आइडिया नहीं कि यहाँ पर क्या चल रहा है, तो आप ऐसे अपनी प्रॉब्लम्स हमारे ऊपर क्यों डाल रहे हो। यह सुनने के बाद किंग उससे उसका नाम पूछता है, जिस पर वो कहता है कि मेरा नाम है यूकी। तभी सीन कट होता है और हम यूकी को ट्रेनिंग करते हुए देखते हैं। तो टोमा उससे पूछता है कि यूकी तुम इतना शांत कैसे रह सकते हो, जिस पर यूकी कहता है कि इस दुनिया में मॉन्स्टर और डीमंस जैसी चीजें हैं, इसीलिए हमें स्ट्रोंग तो बनना ही पड़ेगा। तो टोमा कहता है कि मैं तुम्हारे जैसा कभी नहीं सोच सकता, ऐसी बाहर की दुनिया में आकर वॉर में जाना मेरे बस की बात तो नहीं है, मुझे तो डर लग रहा है। जिस पर यूकी कहता है कि देखो बेटा, अभी हम यहाँ पर ऑलरेडी आ चुके हैं, तो अब हमारे चाहने ना चाहने से कुछ नहीं बदलने वाला। इसके बाद यूकी उसके पास जाकर उससे हाथ मिलाकर कहता है कि अब जब हम सेम सिचुएशन में आ ही गए हैं तो चलो मिलकर स्ट्रोंग बनते हैं, मुझे यकीन है हम कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेंगे। और फिर थोड़ी देर बाद यूकी कहता है कि चलो टोमा, हम इस वॉर को रोकते हैं, जैसा कि तुमने कहा था कि इस दुनिया में किसी को मारना या किसी के हाथों मरना सही नहीं है, इसीलिए हम दोनों मिलकर इस वॉर को रोकेंगे। तो टोमा कहता है कि भाई ये इम्पॉसिबल है क्योंकि मैं तुम्हारे जितना स्ट्रोंग नहीं हूँ। तो यूकी उसके पास जाकर कहता है कि हम दोनों यहाँ के हीरोज हैं, तो कोशिश करे बिना ही तुम ये कैसे कह सकते हो, और यहाँ पर हमारा एक दूसरे के अलावा और है ही कौन, इसीलिए मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा, ये मेरा प्रोमिस है। इसके कुछ दिनों बाद यूकी और टोमा रूम में थे, जहां यूकी कहता है कि मुझे इस वॉर को रोकना है तो मैं इस दुनिया को एक्सप्लोर करने जा रहा हूँ। तो टोमा कहता है कि माफ करना यूकी, पर मैं अभी भी डरा हुआ हूँ। हाँ, लेकिन मैं तुम्हें आश्वासन देता हूँ कि मैं और भी स्ट्रोंग बनूंगा और एक दिन जब वॉर को रोकने का टाइम आएगा तब हम दोबारा मिलेंगे रियल हीरोज बनकर। और इसी के साथ यूकी वहाँ से अपने साथियों के साथ सफर पर निकल जाता है। अब कुछ सालों बाद हम देखते हैं कि किंग टोमा को उसकी कामयाबी के लिए इनाम दे रहे थे और उसको सम्मानित कर रहे थे। किंग कहते हैं कि हीरो टोमा, तुम्हारी कामयाबी और लॉयल्टी के लिए तुम्हें नाइट का टाइटल देता हूँ और साथ ही साथ सिल्वर हीरो का भी टाइटल देता हूँ। और फिर वो टोमा को एक स्वॉर्ड दे देता है। इसके बाद टोमा आसमान की तरफ देखकर कहता है, यूकी मैं हमारे गोल के थोड़ा और नजदीक आ गया हूँ, अभी मैं और भी स्ट्रॉन्ग बनूंगा और उसके बाद मैं इस वॉर को रोक सकता हूँ। ये सुनकर उसके साथी सोल्जर्स कहते हैं कि हाँ, आप ये बिल्कुल कर सकते हो। आगे टोमा उनसे पूछता है कि क्या आप लोग मेरे साथ हैं, क्या आप लोग अपनी जान भी मेरे लिए दांव पर लगा सकते हैं? जिस पर सब खुशी से जवाब देते हैं कि हाँ मास्टर, हमारी जान सिर्फ आपके लिए ही है। आगे हम देखते हैं कि टोमा और उसके साथी एक टेम्पल के अंदर अटैक कर देते हैं। टोमा के सामने जो भी आता है वो उसको मार देता है और थोड़ा आगे जाने पर वो एक स्टेचू के पास पहुंचता है। वहाँ पर साइड में कुछ लोग भी थे जो टोमा को देखकर कहते हैं कि हम सरेंडर करने के लिए तैयार हैं, प्लीज हमारी जान मत लीजिए। जिस पर टोमा कहता है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि मुझे इस वॉर को रोकना है। और इतना कहते ही वो उन्हें वहीं पर खत्म कर देता है। इसके बाद जब टोमा वहां से निकल रहा था तभी पीछे से स्टेचू से आवाज आती है कि कमजोर और नीच लोगों को जिंदा नहीं रहना चाहिए। और फिर जब टोमा पीछे मुड़कर देखता है तो ये आवाज उस स्टेचू पर रखे एक नेकलेस से आ रही थी। वो टोमा से कहता है कि मैं तुम्हारे दुख, दर्द और नफरत को समझ सकता हूँ। लेकिन टोमा उसकी बातों को इग्नोर करके वहाँ से जाने लगता है। तो वो नेकलेस फिर से कहता है कि मैं तुम्हारे सीक्रेट्स को जानता हूँ जो तुम असलियत में चाहते हो। ये सुनते से ही टोमा को उसका और यूकी का प्रोमिस याद आ जाता है और वो गुस्सा होकर उस नेकलेस को जवाब देता है कि तुम होते कौन हो जो मुझे मेरी इच्छाओं के बारे में बताओगे। तो वो नेकलेस कहता है कि मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करूंगा और तुम्हें उसे पूरा करने की पावर भी दूंगा। तो फिर टोमा यूकी के बारे में सोचता है और कहता है कि मेरी इच्छा है कि, और इतना कहते ही वो उस नेकलेस के वश में आ जाता है और फिर वो उस नेकलेस से स्टोन को निकालकर अपने स्वॉर्ड में लगा लेता है। इसके बाद आगे हम देखते हैं कि टोमा अपने सभी साथियों को भी मार चुका होता है। देखा आपने दोस्तों, जो सोल्जर्स टोमा के खातिर जान देने के लिए तैयार थे, टोमा ने उन्हें अपने हाथों से ही मार दिया। कलयुग आ चुका है, लेकिन इन्हें मारने के बाद भी उसको शांति नहीं मिलती है। अब वो आगे और दुश्मनों को मारने के लिए ढूंढ ही रहा था कि तभी पीछे से एक सोल्जर आकर टोमा से कहता है कि मास्टर रॉयल कैपिटल से एक खबर आई है, अभी सब नेशंस के बीच में एक पीस बन चुका है और इसीलिए सभी फोर्सेस को इसी वक्त अटैक रोककर वापस आना है। सभी नेशंस के लीडर्स इस पीस को साइन करने के लिए जल्द ही इस एरिया से गुजरने वाले हैं और इसीलिए हमें उनकी सेफ्टी की जिम्मेदारी दी गई है। और उसी वक्त वहाँ से एक हॉर्स कैरेज गुजरती है जिसमें सभी लीडर्स के साथ साथ यूकी भी बैठा होता है और टोमा उसे देखकर काफी शौक और खुश हो जाता है। तो फिर वहीं अगले सीन में हम देखते हैं कि कैसल में सभी नेशंस एक दूसरे के साथ पीस साइन करने के लिए बैठे थे और देखते ही देखते वॉर खत्म हो जाती है। सब लोग यूकी का नाम पुकार कर चीयर करने लगते हैं और उसे हीरो कहते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि टोमा यूकी से बात करने के लिए आता है। वो कहता है कि तुम कमाल हो यूकी, तुमने सच में वॉर को खत्म कर दिया। जिस पर यूकी कहता है कि मैंने तो बस हर जगह जाकर अपने मन की बात कही, इसमें मैंने इतना भी कुछ खास नहीं किया है, अब मैं इतना भी खास नहीं हूँ। तो टोमा कहता है कि हाँ वो तो सही है, लेकिन मैं ये कभी नहीं कर पाता। जिस पर यूकी कहता है कि तुम तो अभी मुझसे भी ज्यादा इम्पोर्टेंट पोजीशन पर हो, तुमने तो वाकई में बहुत अच्छा काम किया है। तो टोमा कहता है कि हाँ, मुझे हमारा प्रोमिस जो पूरा करना था और उसके लिए यही एक रास्ता बचा था। तभी वहाँ नीचे से एल्का और बाकी सभी यूकी को नीचे आकर उनके साथ पार्टी करने के लिए बुलाते हैं कि तुम्हारे बिना पार्टी अधूरी है भाई। तो फिर यूकी टोमा को बाय बोलकर वहाँ से जाने लगता है, जिस पर टोमा अचानक से यूकी को पीछे से बुलाता है और थोड़ा हड़बड़ा जाता है और फिर वो कहता है, मैंने भी काफी मेहनत करी है और काफी सारी जगह भी गया हूँ और एक टेम्पल ने तो मुझे बोला था कि मेरी सारी इच्छा पूरी हो सकती है। तो मैं, मेरी इच्छा ये है कि अभी जब वॉर खत्म हो चुका है तो क्यों ना तुम और मैं साथ में हमारे वर्ल्ड वापस चले जाएं। दरअसल मुझे वापस जाने का रास्ता भी मिल गया है। ये सुनकर यूकी कहता है कि वापस चले जाएं, लेकिन क्यों? अब ये सुनते ही टोमा को काफी बड़ा झटका लगता है। फिर यूकी कंटिन्यू करता है कि अभी अभी तो वॉर खत्म हुई है, तो यहाँ तो देखने के लिए अभी काफी कुछ बाकी है और असल में तो यहीं से हमारा इस वर्ल्ड में खुशी से रहने का सफर भी शुरू हुआ है। अब ये सुनने के बाद तो टोमा का दिमाग घूम जाता है और उसे कुछ समझ नहीं आता कि यूकी ये सब क्यों बोल रहा है। तभी उसके स्वॉर्ड में लगा वो स्टोन उससे कहता है कि क्या तुम्हें बुरा लग रहा है कि तुम्हारा प्रोमिस पूरा नहीं हुआ, या तुम्हें जेलसी हो रही है कि वो तुम्हें उस नजर से नहीं देखता जिस नजर से तुम उसे देखते हो। आगे यूकी उससे बाय बोलकर जाने लगता है और उसे घर लौटने के लिए गुड लक भी विश करता है। यूकी को ऐसे जाते हुए देखकर टोमा एकदम देवदास की तरह बन जाता है। अरे तुझे तो प्यार हो गया है पगले। और वो स्टोन तो बोलना बंद ही नहीं हो रहा था। वो उससे पूछता है कि क्या तुम इस दुनिया से नफरत करते हो? और तभी टोमा खड़ा हो जाता है और उसके अंदर से स्टोन की कर्स एनर्जी निकल रही थी। वो यूकी से कहता है कि अब मैं समझा, मैं हमारे बीच आने वाली इस दुनिया को ही खत्म कर दूंगा। इसमें रहने वाला हर कोई ह्यूमन, डीमन, बीस्ट मैन मैं सबको खत्म कर दूंगा ताकि तुम पहले जैसे बन जाओ, क्योंकि तुम सिर्फ मेरे हो, बाकी किसी के नहीं। देखो भाई देखो, ब्रोमेंस देखो, इसका अलग ही लेवल पर है। और बस इतना कहकर टोमा यूकी पर अपने कर्स्ड स्वॉर्ड से अटैक कर देता है, मगर यूकी उसे अपने स्वॉर्ड से रोक लेता है। और तभी टोमा अजीब तरीके से हंसने लगता है और उसकी आईज एकदम रेड हो चुकी थी। वो एकदम पूरी तरीके से पागल बन चुका था। वो ना उस स्टोन की बातों में आकर यूकी के प्यार में पगलेट बन चुका था। और फिर वहाँ पर उनकी काफी खतरनाक फाइट चलने लगती है। और फिर फाइनली जब यूकी भी उस पर सीरियसली अटैक करता है तो वहाँ पर एक काफी बड़ा धमाका हो जाता है। और फिर जब एल्का और बाकी सब ये देखकर वहाँ पर आते हैं तो यूकी और टोमा दोनों का नामो निशान ही नहीं होता है, दोनों गायब हो चुके थे। हम देखते हैं कि टोमा तो घायल होकर उसी टेम्पल में बैठ जाता है और उस स्टोन को हाथ में पकड़कर कहता है कि मेरी तो एक भी इच्छा पूरी नहीं हुई, मैं तो फिर से अकेला ही रह गया। तभी उस स्टोन से एक रोशनी निकलती है और टोमा देखता है कि एक जगह पर कुछ लोग इंसानों पर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे। वो उन पर तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे जिससे वो लोग काफी जोर से चीख और चिल्ला रहे थे। टोमा यह देखकर खड़ा हो जाता है और कहता है तो इस दुनिया में मेरे जैसे और भी लोग हैं, मैं जरूर उन्हें बचाऊंगा। और फिर टोमा जाकर पूरे बिल्डिंग को ही तबाह कर देता है और उनसे कहता है कि क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे, मैं इस बेकार सी दुनिया को तबाह करने वाला हूँ। और फिर ऐसे ही वो अपनी पूरी टीम बना लेता है। इसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहाँ टोमा अपने साथियों के साथ खड़ा था। वो उनसे कहता है कि चलो हम साथ में इस वर्ल्ड को खत्म करके यहाँ के गॉड बन जाते हैं। और फिर गाइस इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि ह्यूमंस ने डीमंस पर अटैक करने के लिए पहला स्टेप ले लिया होता है। वे लोग शिप्स से डिमोनिक किंगडम पर अटैक करने के लिए निकल चुके थे। उनके साथ रियल वर्ल्ड से आए हुए सारे स्टूडेंट भी होते हैं, जिनके चेहरों को देखकर हम साफ साफ समझ पाते हैं कि इनकी तो फटकर चार हो रखी है। आगे एक सोल्जर दूरबीन से देखकर कहता है कि जनरल मैन हम मंजिल पर पहुंचने ही वाले हैं और ये सुनकर जनरल मैन सबके सामने ऐलान करता है, सब लोग ध्यान दो, ये जंग हमारे किंग का ऑर्डर है और इसीलिए हम उन धोखेबाज डीमन को अपनी ट्रू पावर से मजा चखाएंगे। तो इस तरफ यूही एल्का, ग्लेन और थिया के साथ थी, जहां थिया कहती है कि मुझे उस किंगडम से टोमा के कर्स एनर्जी का एहसास हो रहा है और इसीलिए इसमें कोई शक नहीं है कि इन अटैक्स के पीछे टोमा का ही हाथ है। जिस पर ग्लेन कहता है कि हाँ तुम कह तो सही रही हो, लेकिन अगर अब हम बाकी के सोल्जर को इसके बारे में बताएंगे तो वो हमें शक भरी निगाहों से देखेंगे। तो एल्का कहती है कि हाँ, लेकिन अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम डीमंस के साथ एक बेबुनियाद वॉर शुरू कर देंगे। तभी ग्लेन कहता है कि क्या सेटसु की किसी को कोई खबर मिली है, जिस पर सब लोग चुप हो जाते हैं। तो यूही कहती है कि शायद यूकी अभी भी इस वॉर को रोकने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहा होगा। साथ ही में वो उसकी और यूकी की लास्ट कॉन्वर्सेशन को भी याद करती है, जहां यूकी उसे अपनी सच्चाई बताता है कि कैसे वो पहले भी एक बार यहाँ समन हो चुका है। और फिर जब यूही उसके साथ जाने की जिद करती है तो यूकी ने उसे कहा था कि अभी ये तुम्हारे लिए खतरनाक है और वैसे भी ये काम पूरा करने की जिम्मेदारी मेरी है। ये सोचने के बाद यूही कहती है कि मुझे यूकी पर पूरा भरोसा है, वो इस वॉर को जरूर रोक लेगा। जिसे सुनकर बाकी सभी कहते हैं कि हाँ, अगर ऐसी ही बात है तो हमें तब तक संभालना होगा जब तक कि सेटसु यहाँ पहुँच नहीं जाता और जितना हो सके लोगों को मरने से बचाना होगा। आगे वे लोग अपनी मंजिल पर पहुंच जाते हैं और बोट से उतरते ही अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं। डीमंस भी अपने बैरियर के पीछे से मैजिक से अटैक करते हैं और जंग स्टार्ट हो जाती है। ग्लेन अपने साथियों से कहता है कि हम सब एक साथ मिलकर दुश्मनों को हराएंगे। तो इस तरफ डीमंस के बैरियर को तोड़ने के लिए जनरल मैन अपने सोल्जर को उनके ऊपर अटैक करने का ऑर्डर देता है और थोड़ी देर की मशक्कत के बाद बाकी के सोल्जर्स भी डीमन के बैरियर को तोड़ने में कामयाब हो जाते हैं और अंदर घुस जाते हैं। तो इधर एल्का स्टूडेंट्स को समझाती है कि किसी भी इंजर्ड दुश्मन पर अटैक मत करना, हम उनका ध्यान भटकाकर एक साथ अटैक करेंगे। और सभी स्टूडेंट्स एल्का की बात पर हामी भरते हैं। इतना कहकर एल्का, ग्लेन और थिया अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन वो स्टूडेंट्स तो अभी भी वहीं खड़े थे क्योंकि उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि करना क्या है। तभी उनमें से एक स्टूडेंट कहता है कि उन्हें मार दो इससे पहले कि वो तुम्हें मारे, और इतना सुनते ही सभी स्टूडेंट्स अटैक करने के लिए अलग अलग चले जाते हैं, लेकिन उनमें से एक लड़की की अभी भी हिम्मत नहीं हो रही थी और इसीलिए वो अकेली वहीं पर खड़ी रह जाती है। देखते ही देखते एक डीमन उसके ऊपर अटैक कर देता है, पर यूही उस डीमन पर अटैक करके उस लड़की को बचा लेती है। आगे जब यूही उसके पास जाती है तो वो लड़की रोने लगती है और यूही से माफी मांगती है, मैं कुछ नहीं कर पा रही हूँ, मैं काफी डरी हुई हूँ। जिस पर यूही कहती है कि तुम शांत हो जाओ, तुम्हें माफी मांगने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं भी डरी हुई हूँ। तभी हम देखते हैं कि काफी सारे डीमंस यहाँ से डरकर भाग रहे थे और इधर स्टूडेंट्स ने एक डीमन को घेर लिया था और उसे जान से मारने ही वाले थे कि यूही वहाँ आकर उसे रोक लेती है। तो वो लड़का कहता है कि मुझे क्यों रोक रही हो, जिस पर यूही कहती है कि वो आदमी अभी भी इंजर्ड है और लड़ने की हालत में नहीं है। तो वो लड़का कहता है कि इससे क्या फर्क पड़ता है, ये एक वॉर है और अगर हमने इसे नहीं मारा तो शायद ये हमें मार देगा। जिस पर यूही कहती है कि क्या इसका मतलब किसी इंजर्ड को मारना सही है, ये काफी गलत है। और तभी हमें वहाँ पर एक लड़की के हंसने की आवाज सुनाई देती है, ही ही रे हा रे हा रे हा। और देखते ही देखते वहाँ पर काफी सारे पोर्टल्स ओपन हो जाते हैं जिसमें से कई सारे मैजिक वॉरियर बाहर निकलते हैं और साथ ही वहाँ पर एक और डीमन लड़की भी समन होती है जो कि काफी पावरफुल थी, क्योंकि जब ह्यूमन सोल्जर्स उस पर अटैक करने की कोशिश करते हैं तो वो उन सबको स्वॉर्ड से ऐसे काट देती है जैसे कि कोई केक काट रही है। तो इधर यहाँ जब एल्का और ग्लेन एक मैजिक वॉरियर को मारते हैं तो उनमें से ब्लड निकलता है, जिसे देखकर एल्का कहती है कि क्या ये वही है जो मैं सोच रही हूँ, जिस पर ग्लेन कहता है कि हाँ, इनके अंदर जिंदा इंसान थे। तभी उनकी नजर उस डीमन लड़की पर पड़ती है, मगर एल्का और बाकी सब उसे देखकर एकदम शौक हो गए थे क्योंकि वो डीमन लड़की और कोई नहीं बल्कि अलीजे होती है और उसे और बाकी मॉन्स्टर्स को जिस लड़की ने यहाँ पर समन किया था वो अमीले थी, जिसका असली नाम था मेल्यूअर। एल्का उससे पूछती है कि तुमने अलीजे के साथ क्या कर दिया है, जिस पर वो कहती है कि मैंने तो बस उसे एक डोल बना दिया है और अब वो मेरे इशारों पर नाचती है, और अगर तुम्हें उसके लिए बुरा लग रहा है तो तुम सब भी मेरी डोल्स बन जाओ, हमेशा उसके साथ रहोगे। यह सुनते ही एल्का को काफी ज्यादा गुस्सा आने लगता है और इसीलिए वो उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन तभी मेल्यूअर अलीजे को अपने सामने बुलाकर एल्का के अटैक को रोक लेती है। तो एल्का अलीजे को होश में लाने की पूरी कोशिश करती है, अलीजे तुम ये क्या कर रही हो, होश में आओ अलीजे, होश में आओ। मगर अलीजे पर इसका कोई असर नहीं हो रहा था, जिसके थोड़ी देर बाद मेल्यूअर वहाँ पर अपने ब्लड से काफी सारे डेंजरस मॉन्स्टर्स को समन करती है और फिर वो उन्हें एल्का और बाकियों पर अटैक करने का ऑर्डर देती है। लेकिन एल्का, ग्लेन और थिया उन सबको बड़ी आसानी से हरा देते हैं और तभी वहाँ पर यूही भी उनके पास आती है। तो वहीं अपने मॉन्स्टर्स को इतनी आसानी से हारा हुआ देखकर मेल्यूअर के गुस्से का ठिकाना नहीं रहता और इसीलिए वो एलिजे को फिर से उन्हें मारने के लिए भेजती है। लेकिन इस बार ग्लेन आगे आकर अलीजे पर अटैक करके उसे बेहोश कर देता है और तभी एल्का मेल्यूअर पर अटैक करके उसके वेपन को दूर फेंक देती है।
और देखते ही देखते वो अपनी स्वॉर्ड उसकी बॉडी के आर पार कर देती है और कहती है कि मैंने तुम्हारे मैजिक ऑर्गन को खत्म कर दिया है, इसीलिए तुम्हारा खेल खत्म हुआ। लेकिन नहीं भाई, इतना जल्दी थोड़ी ना खेल खत्म होगा, ये लड़की काफी खतरनाक है। तभी मेल्यूअर दोबारा खड़ी हो जाती है और कहती है कि मैं टोमा समा के खातिर इतनी जल्दी नहीं मर सकती, और जहां तक मैजिक ऑर्गन की बात है तो मेरी बॉडी पर काफी एक्सपेरिमेंट हुए हैं और इसीलिए मेरे पास एक एक्स्ट्रा मैजिक ऑर्गन है। वो क्या है ना कि हम पर काफी जुल्म हुए और अगर टोमा समा हमें नहीं बचाते तो पता नहीं हमारा क्या होता, और इसीलिए इस दुनिया को खत्म करने के लिए मुझे टोमा समा के खातिर लड़ना होगा। और इतना कहते ही वो वहाँ पर एक काफी बड़ा अटैक कर देती है, जिससे वहाँ पर एक काफी खतरनाक तीन सर वाला मॉन्स्टर समन होता है। और फिर मेल्यूअर उस मॉन्स्टर के ऊपर कूदकर उस मॉन्स्टर के साथ जुड़ जाती है और उसे अंदर से कंट्रोल करने लगती है। वो इन लोगों पर अटैक करने की तैयारी करती है, जिसे देखकर यूई और थिया मिलकर अपने मैजिक का एक साथ यूज करके उसे रोक लेते हैं, लेकिन सिर्फ उस एक अटैक को रोकने में भी उनकी हालत खराब हो जाती है। तभी वहाँ पर हम एक बटरफ्लाई को उड़ते हुए देखते हैं और जैसी वो बटरफ्लाई मेल्यूअर के सामने से उड़ती हुई जाती है तो अचानक से मेल्यूअर को पीछे से कोई स्टेप कर देता है और वो और कोई नहीं बल्कि अलीजे होती है, जो कि होश में आ चुकी थी। तो वहीं अटैक करने के बाद वो मेल्यूअर को गले लगाकर रोने लगती है और अपनी पुरानी मेमोरीज याद करने लगती है कि जब वो पहली बार विलेज में गई थी तब उसने अमिले को अपनी बहन बनाया था और यह सुनकर अमिले भी काफी खुश हुई थी। खैर अब इसके बाद लड़ाई थोड़ी देर के लिए रुक जाती है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि दूर से एक और आदमी आता है जो अपने मैजिक से सभी सोल्जर्स को मार देता है और वो काफी ज्यादा पावरफुल होता है। लेकिन इस तरफ तो एल्का और बाकी सब मेल्यूअर से लड़ने के बाद काफी थक चुके थे और आगे लड़ना उनके लिए पॉसिबल नहीं होता है। तो यूही ये देखकर आगे आकर कहती है कि तुम सब लोग पीछे हट जाओ क्योंकि मैं अकेली इससे लड़ूंगी। तो एल्का कहती है कि ये आदमी काफी पावरफुल है और इससे लड़ना अभी तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं होगा, इसीलिए पीछे आ जाओ। जिस पर यूही कहती है कि हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन मैं भी तुम में से एक हूँ और इसीलिए मैं तुम लोगों को बचाऊंगी। और ये सुनकर ग्लेन कहता है कि चलो यूही पर यकीन करते हैं, उसकी हालत अभी हमसे बेटर है। और थिया कहती है कि हाँ ग्लेन सही कह रहा है और हम यूही को जितना हो सके पीछे से मदद करेंगे। फिर आगे एल्का यूही से कहती है कि अगर तुमने हार मान लिया तो मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी। तो यूही कहती है कि हाँ आप मेरी ट्रेनिंग का रिजल्ट देखना। और फिर वो आदमी यूही पर अटैक करने वाला था कि ऊपर से यूकी आ जाता है और यूही से कहता है कि तुमने काफी मेहनत की है यूही, पर तुम अभी सेफ हो। और यूही उसे देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाती है। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में एक आदमी आकर किंग को खबर देता है कि हमारे फोर्सेस डिमोनिक कॉन्टिनेंट में जाने के लिए तैयार हैं। तो किंग कहते हैं कि उन्हें अभी के अभी भेज दो।
तभी उनका एक एम्प्लॉय कहता है कि अभी अगर फिर से वॉर होता है तो हमारे देश का क्या होगा, जिस पर किंग कहते हैं कि सेट्सु अभी वहाँ पहुँचने ही वाला होगा, वो संभाल लेगा। इसके बाद हम डिमोनिक कॉन्टिनेंट देखते हैं जहाँ सेट्सु ऊपर से यूही के सामने आता है। उसको देखकर यूही काफी ज्यादा खुश हो जाती है और उसके ऊपर कूद पड़ती है। तो यूकी उससे कहता है अरे अभी थोड़ा शांत हो जाओ, ये सब हम बंद कमरे में करेंगे। तो यूही उससे माफी मांगकर कहती है कि मुझे माफ कर देना, मैं खुद को कंट्रोल ही नहीं कर पाई। और इतना कहकर वो एक चेयर बन जाती है और उसे ऐसा करने के लिए एल्का ने कहा होता है। तो यूकी उसके पास जाकर कहता है कि मुझे एक और एल्का नहीं चाहिए, इसलिए तुम्हें यह करने की कोई जरूरत नहीं है। और इसके बाद वो सभी को पीछे हटने के लिए कहता है, क्योंकि अपोजिट साइड में खड़ा आदमी जिसे हम मास्क कहकर पुकारेंगे वो यूकी से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ दोबारा फाइट करने का वेट कर रहा था। तो यूकी उसे देखकर कहता है कि तुम वही आदमी हो जिसके साथ मैंने डेजास के पैलेस में फाइट की थी। तो मास्क कहता है कि तो तुमने मुझे याद रखा है, ये अच्छी बात है, लेकिन अब मैं पहले जैसा नहीं हूँ। तो वहीं यूकी फाइट करने से पहले यूही और बाकियों की तरफ देखता है, उन्होंने एक शील्ड बना दिया था। आगे मास्क यूकी से पूछता है कि तुम इन कमजोरों की इतनी परवाह क्यों करते हो, जिस पर यूकी पूछता है कि तुम कहना क्या चाहते हो। तो मास्क कहता है कि तुम्हारी नजर में तो वो लोग कीड़े मकोड़े जैसे होंगे, तो क्या इतने स्ट्रोंग होने के बाद भी तुम्हें उनकी परवाह करके खुशी मिलती है? जिस पर यूकी कहता है कि मुझे ताकतवर या कमजोर से फर्क नहीं पड़ता है, जो लोग मेरे अपने हैं मैं हमेशा उन्हें प्रोटेक्ट करूंगा। जिस पर मास्क कहता है कि इस वर्ल्ड को तबाह करना ही होगा। जिस पर यूकी कहता है कि अगर दम है तो कोशिश कर लो, पर मेरे होते हुए तुम कुछ नहीं कर पाओगे। और बस इतना कहकर यूकी उसके ऊपर अटैक करने आ जाता है। तो इस तरफ हम देखते हैं कि शॉपकीपर भी सब पर अटैक कर रही होती है और तभी वहाँ पर शीरो और मिनी को आते हैं। तो शीरो उससे कहती है कि मुझे पता है कि दीदी आप बुरी इंसान नहीं हो, इसीलिए अगर आप हमें अपनी सिचुएशन समझा सकती हो तो हमें लड़ना नहीं पड़ेगा। जिस पर शॉपकीपर हंसने लगती है और कहती है <laughs> तुम मुझे दीदी बुलाना बंद करो, तुम्हारे ये झूठे रिश्ते से मुझे उल्टी आती है। और फिर वो उन पर अटैक कर देती है, लेकिन शीरो और मिनी को उसके अटैक को रोक लेते हैं। आगे शॉपकीपर कहती है कि अगर तुम दोनों सच में मुझे अपनी बहन मानती हो तो बिना कुछ करे चुपचाप मेरे हाथों से मर जाओ। अरे बाप रे, ये क्या बात है। तभी मिनी को आगे आकर कहती है कि मैं अपनी बहन को कुछ भी नहीं होने दूंगी, चाहे इसके लिए तुम्हें मारना ही क्यों ना पड़े। तो यहाँ पर शीरो भी कहती है कि मैं भी बड़ी बहन होने के नाते मिनिको को प्रोटेक्ट करूंगी। जिसे सुनकर शॉपकीपर कहती है कि अगर ऐसी ही बात है तो मैं तुम दोनों को ही मार दूंगी। और बस इतना कहकर वो उन दोनों पर अटैक कर देती है, जिससे इन दोनों को चोट आ जाती है। अब मिनिको को इंजर्ड देखकर शीरो शॉपकीपर के पैरों पर अटैक करके उसे नीचे गिरा देती है और तभी मिनिको भी उसके ऊपर अटैक करके उसे हरा देती है। लेकिन खेल अभी खत्म हुआ नहीं था, शॉपकीपर फिर से होश में आकर मिनिको को अपने मैजिक से पकड़ लेती है और फिर जब वो खड़ी होती है तो उसके पीछे चार चार हाथ निकल जाते हैं और उसके बाद वो शीरो पर भी एक अटैक करती है तो शीरो भी वहाँ पर इंजर्ड हो जाती है और फिर वो कहती है कि मुझे तुम दोनों बहनों का प्यार हजम नहीं हो रहा है, इसीलिए मैं तुम दोनों को एक साथ ही ऊपर पहुंचा दूंगी। और इतना कहकर वो एक काफी पावरफुल मैजिक यूज करती है जिससे उसकी पावर कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है और अब इतनी पावर के साथ वो शीरो पर अटैक करती है, मगर शीरो वहाँ से बचकर निकल जाती है। लेकिन तभी शॉपकीपर पीछे से एक और अटैक करती है जिससे शीरो बच नहीं पाती है और नीचे गिर जाती है, पर वो दोबारा से खड़ी हो जाती है और मिनिको के पास जाकर कोई स्पेल एक्टिवेट करती है। अब इसके कारण उन दोनों की बॉडी मर्ज हो जाती है, यानी कि उनकी पावर अब डबल हो चुकी थी। और यह देखकर शॉपकीपर कहती है कि तुम दोनों एक बन गए तो क्या हुआ, अब भी तुम मेरा बाल भी बाका नहीं कर पाओगी। मगर तभी एकदम से वो दोनों शॉपकीपर के पास आ जाते हैं, जिसे देखकर शॉपकीपर हक्का बक्का रह जाती है, मगर उसे अभी भी अक्कल तो आई नहीं थी और वो दोबारा उन पर अटैक कर देती है। लेकिन शीरो और मिनी को उसके अटैक को रोककर एक ही झटके में उसका खेल खत्म कर देते हैं और वो कहते हैं कि हमने तुम्हारे सभी हाथों को तबाह कर दिया है, इसीलिए तुम अब और फाइट नहीं कर सकती। पर यहाँ पर तो शॉपकीपर फिर से उठकर उन पर अटैक करने की कोशिश करती है और फिर वो दोनों फिर से उसे मारकर गिरा देते हैं और इस अटैक के बाद वो दोनों अलग-अलग हो जाते हैं। तो वहीं नीचे गिरी हुई शॉपकीपर को देखकर शीरो पूछती है कि दीदी क्या आपकी कोई बहन भी थी? तो शॉपकीपर आसमान की ओर देखकर कहती है कि हाँ शायद, और इतना कहकर वो मर जाती है। तो दूसरी तरफ हम एक और दुश्मन को देखते हैं जिसके ऊपर किसी भी स्वॉर्ड का कोई असर नहीं हो रहा था, मानो कि वो लोहे का बना हुआ है और इसीलिए हम इसे मेटल मैन कहेंगे। और वो एक एक करके सारे सोल्जर को सिर्फ पंच मारकर ही ढेर कर देता है। लेकिन तभी वहाँ रोआ आकर उसे एक जोरदार पंच मारती है जिससे वो एकदम दूर जाकर गिरता है। लेकिन हम देखते हैं कि इससे रोआ के हाथ में ही चोट आ जाती है। आगे मेटल मैन कहता है कि तो तुम असल में बीस्ट किंग की बेटी हो, लेकिन तुम्हारे पंच का तो मेरे ऊपर कोई असर नहीं हुआ। जिस पर रोआ कहती है तो तुम मेटल के बने हुए हो, है ना? तो वो आदमी कहता है कि हाँ, लेकिन मुझे ह्यूमंस ने ही बनाया है। काफी कम एज से ही मेरे ऊपर काफी सारे एक्सपेरिमेंट्स पर एक्सपेरिमेंट हुए और इसी वजह से मुझे ये ताकत मिली है और इसी तरह टोमा समा ने मुझे नई जिंदगी दी है। जिस पर रोआ गुस्से में कहती है कि तुम अपनी बकवास बंद करो, टोमा ही इतने लोगों की मौत की वजह है और वो इस दुनिया को तबाह करना चाहता है। तो मेटल मैन कहता है कि इसमें गलत क्या है, इस दुनिया में जो भी स्ट्रोंग होता है उसे उसकी मनमानी करने को मिलती है और यही बात मेरे ऊपर एक्सपेरिमेंट करने वाले इंसानों पर भी लागू होती है और तुम्हारे दोस्त रोगा पर भी।
अब ये सुनकर तो रोआ और ज्यादा भन्ना जाती है और उसको एक जोरदार किक मारती है, लेकिन इसका उसके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है और उल्टा रोआ के पैर से खून निकलने लगता है। आगे रोआ कहती है कि तुम्हें ऐसे किसी के बारे में नहीं बोलना चाहिए जिसे तुम जानते तक नहीं, और भले ही तुम आयरन से बने हो या सोने से, मैं तुम्हें तब तक मारूंगी जब तक तुम्हारे टुकड़े टुकड़े नहीं हो जाते। इसके बाद मेटल मैन अपने आप को छोटे छोटे मेटल बॉल्स में बदलकर हर तरफ से रोआ पर अटैक कर देता है, जिससे रोआ इंजर्ड होकर नीचे गिर जाती है। और उसे देखकर मेटल मैन कहता है कि इस दुनिया में प्राइड होने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, और इतना कहकर वो वहां से जाने लगता है। लेकिन तभी पीछे से रोआ फिर से खड़ी हो जाती है और कहती है कि इस दुनिया में प्राइड से बढ़कर कुछ नहीं है। और तभी उसकी बॉडी में से एक रोशनी आने लगती है जिससे वो काफी ज्यादा पावरफुल बन जाती है। वो इतनी पावरफुल बन गई थी कि मेटल मैन के मेटल बॉल्स का भी उसके ऊपर कोई असर नहीं हो रहा था। इसके बाद रोआ उसके पास जाकर उसे एक जोर से पंच मारती है जिससे उसके मुंह से खून निकल जाता है। आगे मेटल मैन मन में सोचता है कि मैंने इसके बारे में कहानियों में सुना था कि जब भी बीस्ट किंग की ब्लड लाइन में से किसी को भी जान का खतरा होता है तब वो अपनी लाइफ एनर्जी का इस्तेमाल करके दुश्मनों पर हमला करते हैं। लगता है कि ये भी वही है और इसीलिए वो एक स्पेशल मैजिक का यूज करता है और अब उसकी बॉडी एकदम पर्पल कलर की बन जाती है। पर तभी रोआ उसके ऊपर कूदकर उसे बार बार मारने लगती है, पर अब इसका उसके ऊपर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन यहाँ पर रोआ हार नहीं मानती है और वो बार बार उसे मारने लगती है और थोड़ी देर बाद ही उसकी बॉडी असली में टूटने लगती है। अब ये देखकर मेटल मैन अपनी बॉडी में से नुकीले हथियार बनाकर रोआ के आर पार कर देता है, लेकिन रोआ इसके बाद भी नहीं रुकती है, वो उसे मारने लगती है और फिर आखिर में वो उसकी बॉडी पर एक पंच मारकर उसे हरा देती है और वो कहती है कि एक बीस्ट मैन की प्राइड ही उसके लिए सब कुछ होता है। और इतना कहते ही वो नीचे गिरकर बेहोश हो जाती है। लेकिन मेटल मैन अभी भी खड़ा था और वो बेहोश रोआ के पास आकर उसके ऊपर कोई मैजिक करने लगता है और देखते ही देखते रोआ की सभी इंजरीज एकदम से ठीक हो जाती है। अब रोआ होश में आकर पूछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया, जिस पर मेटल मैन कहता है कि तुम एक नादान बच्ची हो, तुम्हें ऐसे देखकर मुझे अच्छा नहीं लगा। और इतना कहकर वो नीचे गिर जाता है। आगे रोआ पूछती है कि तुम जैसा नेक दिल वाला आदमी टोमा के साथ काम क्यों कर रहा है, जिस पर वो कहता है कि मेरे जैसे आदमी को और कौन अपने पास रखेगा, हाँ लेकिन तुम्हें और तुम्हारे इस प्राइड को जिंदा रहना चाहिए। तो रोआ कहती है कि तुम चिंता मत करना, मैं तुम्हारे प्राइड को भी अपने साथ जिंदा रखूंगी। इसके बाद हम दूसरी तरफ देखते हैं कि यूकी और मास्क की फाइट चल रही होती है, जहां वो यूकी को अपने शेडो मैजिक से काबू में कर लेता है और कहता है कि तुमने मेरा ध्यान भटकाकर काफी बड़ी गलती कर दी। और फिर वो यूकी पर अटैक करके उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है, पर यूकी उसके शेडो मैजिक से निकलकर उसके अटैक को रोक लेता है। और फिर वो कहता है कि अभी तक तुम्हें समझ में आ जाना चाहिए था कि तुम मुझे नहीं हरा पाओगे। जिस पर मास्क जोर जोर से हंसने लगता है और कहता है कि मैं भी इस लड़ाई में अपनी जान कुर्बान कर दूंगा। और इतना कहकर वो भी अपना स्पेशल मैजिक कर देता है, जिससे उसके ऊपर एक आर्मर आ जाता है। आगे जब यूकी उसके आर्मर पर जोर से अटैक करता है तो उसे कुछ भी नहीं हो रहा था, क्योंकि वो आर्मर सारी एनर्जी अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले रहा था। तो फिर यूकी ये देखकर अपने स्वॉर्ड से उसके ऊपर एक स्पेशल स्लैश अटैक करता है, जिसके कारण उसके आर्मर के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। यहाँ पर यूकी ये भी कहता है कि ज्यादा मूव मत करो वरना मर जाओगे। जिस पर वो आदमी कहता है कि मेरे लिए मौत कोई बड़ी बात नहीं है और तुम रोशनी में रहते हो, इसीलिए तुम्हें कोई आइडिया नहीं है, मगर हमें सिर्फ लड़ने के लिए ही बनाया गया था और उसके बिना हमारा कोई वजूद नहीं है और इसीलिए हम इस वर्ल्ड को खत्म करने के लिए कुछ भी करेंगे। और इतना कहकर वो फिर से यूकी की तरफ भागकर अटैक कर देता है। तो यूकी उस पर एक आखिरी अटैक करके उसे खत्म कर देता है। इस तरफ टोमा को भी पता चल गया था कि उसके सभी साथी मारे जा चुके हैं। वो कहता है कि तुम अभी भी मेरे खिलाफ खड़े हो सेट्सु, लेकिन इस बार ये सब खत्म कर देंगे। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि लेविया अचानक से डेजास को ढूंढते हुए उसके रूम में आती है और उससे पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, जिस पर डेजास कहती है कि हाँ मैं सेफ हूँ और हमने टोमा के तीन सबसे पावरफुल साथियों को हरा दिया है, इसलिए अब ये वॉर हमारे फेवर में है। जिसे सुनकर लेविया काफी खुश होती है और कहती है कि हाँ सेट्सु टाइम पर आ गया था और इसलिए अब हम सब सेफ हैं। लेकिन तभी अचानक से पीछे से टोमा आ जाता है और कहता है तुम्हें लगता है कि तुम जीत जाओगे, वैसे हम काफी दिनों बाद मिल रहे हैं, शायद पाँच साल बाद, और इस वॉर में चाहे अभी तक जो भी हुआ है आखिरी नतीजा सेम नहीं रहेगा क्योंकि अभी मैं आ गया हूँ। इतना कहकर वो अपनी स्वॉर्ड निकाल लेता है और कहता है कि अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि बर्बादी की शुरुआत कैसे होती है। और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। इसके बाद दूसरी तरफ जब यूकी डेजास और लेविया को ढूंढते हुए रूम में आता है तो वो देखता है कि टोमा ने उन दोनों पर अटैक करके उनको इंजर्ड कर दिया है। तो टोमा उसे देखकर कहता है तो तुम आखिरकार आ ही गए सेट्सु, लेकिन तुम सही टाइम पर आए हो क्योंकि मैं इन्हें मारने ही वाला था। लेकिन तभी यूकी उसके ऊपर अटैक कर देता है और कहता है कि मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगा, और वैसे भी तुम्हारे साथ बात करने का तो कोई फायदा है ही नहीं क्योंकि तुम सुनने वाले तो हो नहीं। जिस पर टोमा कहता है कि तुम सही कह रहे हो, एक बार जब ये दुनिया खत्म हो जाएगी फिर सिर्फ हम दोनों ही बचेंगे और फिर तो हमारे पास बात करने के लिए टाइम ही टाइम होगा। और फिर उनकी फाइट स्टार्ट हो जाती है। टोमा यूकी पर अपना एक अटैक फेंक कर मारता है, लेकिन यूकी उसे अपनी स्वॉर्ड से ऊपर की ओर फेंक देता है, जिससे कैसल की छत पूरी तरीके से टूट जाती है। थोड़ी सी फाइट करने के बाद यूकी उससे कहता है कि क्या तुम्हारा मजाक हो गया हो तो चलो अब रियल फाइट करते हैं, जिस पर टोमा हाँ में जवाब देता है और यूकी पर अपने मैजिक से काफी सारे अटैक लगातार करने लगता है। लेकिन यूकी उन सभी अटैक्स को अपने स्वॉर्ड से रोक लेता है और अपने स्वॉर्ड से एक स्लैश अटैक करके उसके सारे अटैक्स को खत्म कर देता है। पर तभी फिर टोमा यूकी के पीछे आकर उस पर अटैक कर देता है, जिससे यूकी थोड़ा सा इंजर्ड हो जाता है और उसके हाथ से खून निकलने लगता है। तो टोमा उससे पूछता है कि क्या तुम लड़ना भूल गए हो, जिस पर यूकी कहता है कि हाँ वो अभी हम देख लेंगे। इसके बाद टोमा और यूकी एक दूसरे की तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां यूकी टोमा की स्वॉर्ड को दूर फेंक देता है और फिर वो खुद का स्वॉर्ड भी नीचे रख देता है और उसे पंच करने लगता है। लेकिन टोमा भी यहाँ पर अपने मैजिक का यूज करके बच जाता है। इसके बाद टोमा कहता है कि मुझे पता है कि तुम भी इस फाइट को और लंबा नहीं बनाना चाहते, तो चलो इसे यहीं पर खत्म करते हैं। और इतना कहते से ही टोमा अपने स्वॉर्ड को अपने पास बुला लेता है और उसे काफी बड़े गन में ट्रांसफॉर्म कर लेता है। उस इतनी बड़ी गन को देखकर तो यूकी भी पूरी तरीके से शौक रह जाता है। आगे फिर जब टोमा उस गन से अटैक करता है तो उस कैसल के साथ साथ उससे बहुत दूर एक माउंटेन में भी बहुत बड़ा छेद हो जाता है। अब इतना बड़ा अटैक देखकर यूकी सोचता है कि टोमा को ऐसे ही अटैक करने देना काफी खतरनाक रहेगा, इसलिए मुझे उसे रोकना होगा। और इतना कहकर वो टोमा पर एक किक करता है, जिससे वो दोनों कैसल के बाहर आ जाते हैं और हवा में फाइट करने लगते हैं। और इस दौरान टोमा यूकी पर बार बार अपने गन से अटैक कर रहा था, पर यूकी भी उसके अटैक से बच जाता है। अब क्योंकि यूकी बार बार उसके अटैक से बच रहा था तो टोमा अपने गन को एक मशीन गन में ट्रांसफॉर्म कर लेता है और यूकी पर लगातार धड़ाधड़ धड़ाधड़ अटैक करने लगता है। लेकिन यूकी भी कुछ कम नहीं है दोस्तों, वो एक शील्ड बनाकर उनसे भी बच जाता है। अब आगे जब टोमा फिर से उसके ऊपर अटैक स्टार्ट करता है तो यूकी ग्लूटन को समन करके उसके सभी अटैक्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। और इसके बाद यूकी टोमा पर अपने दोनों स्वॉर्ड से एक पावरफुल स्लैश अटैक करता है, जिससे टोमा बच नहीं पाता है। तभी वहाँ पर यूही और बाकी सब भी आ जाते हैं और यूकी उन्हें देखकर चैन की सांस लेता है और कहता है कि शुक्र है कि तुम सब लोग सही सलामत हो। आगे यूकी टोमा से कहता है कि तुम्हारे सभी फ्रेंड्स मर चुके हैं, तो तुम हार क्यों नहीं मान लेते, जिस पर टोमा अपनी पुरानी मेमोरीज याद करके कहता है कि तुम हमेशा मुझे ही अकेला छोड़ देते हो, हमेशा सिर्फ मुझे, मुझे ही क्यों। और जब वो ये सब कह रहा था तभी उसके अंदर से एक अलग ही पावर निकलने लगती है और ये देखकर यूकी कहता है कि ये पावर टोमा से नहीं आ रही है। और तभी उसे रियलाइज होता है कि ये पावर उस स्टोन से आ रही है जो टोमा की स्वॉर्ड में लगा हुआ है। इसके बाद टोमा अपने स्पेशल मैजिक को यूज कर लेता है और वो काफी स्ट्रोंग बन जाता है और यूकी से कहता है कि चलो इसे खत्म करते हैं सेट्सु। बस इसके बाद तो वो यूकी पर काफी खतरनाक तरीके से अटैक करने लगता है और यूकी बड़ी मुश्किल से उसे डोज करते हुए उसके अटैक से बच रहा था। यूकी कहता है कि मुझे कुछ भी करके उसके नजदीक जाना होगा।
और ये सब देखकर एल्का और ग्लेन भी काफी ज्यादा शौक थे, क्योंकि उन्होंने आज से पहले कभी भी इतनी मैजिकल पावर नहीं देखी थी। तो इधर टोमा कहता है कि देखते हैं कि तुम इस अटैक को कैसे संभालते हो, और इतना कहकर टोमा बाकियों की तरफ अटैक कर देता है, जिसे देखकर यूकी तुरंत ग्लूटन से उसके अटैक को रोकने की कोशिश तो करता है, लेकिन फिर भी वो पूरी तरीके से उसे नहीं रोक पाता है। पर यहाँ पर बाकी सभी भी यूकी का साथ देते हैं और सब लोग मिलकर वहाँ पर एक बैरियर बना लेते हैं और उसके अटैक से बच जाते हैं, जिसे देखकर यूकी को थोड़ा अच्छा लगता है कि हाँ मेरे पास भी मेरी टीम है। इसके बाद यूकी टोमा पर एक अटैक करता है और टोमा उसे रोक लेता है, पर तभी यूकी उस पर काफी सारे लगातार अटैक करता है, जिससे टोमा की गन टूट जाती है और फिर यूकी उसके पास जाकर उसके ऊपर अपने स्वॉर्ड से अटैक कर देता है, जिसके कारण घायल होकर टोमा नीचे गिरने लगता है। पर तभी हम देखते हैं कि उस स्टोन की वजह से टोमा को फिर से अपनी मेमोरीज याद आती है, जिससे वो इमोशंस में डूब जाता है। तुम कमजोर हो, तुम यूकी से कमजोर हो, यूकी ने तुम्हें कभी आगे नहीं निकलने दिया, तुम हमेशा उसके पीछे रहे हो। अब यह सुनकर तो उसके अंदर काफी ज्यादा गुस्सा आने लगता है और उसके अंदर से काफी ज्यादा पावर निकलने लगती है, जिसका यूज करके वो एक काफी बड़ी गन को समन करता है और फिर वो उसी बहुत ही पावरफुल गन से यूकी पर अटैक कर देता है, जिससे यूकी घायल होकर नीचे गिर जाता है। इसके बाद टोमा उसके पास जाकर हंसने लगता है और कहता है, आखिरकार मैंने सेट्सु को हरा दिया। वो सेट्सु जो हमेशा मुझसे आगे था, मैंने उसे हरा दिया। और फिर वो पागल भैंसे की तरह हंसने लगता है। तभी यूकी खड़े होकर कहता है कि तुम स्ट्रोंग जरूर बन गए हो, लेकिन तुम कितने ही स्ट्रोंग क्यों ना बन जाओ, कभी मुझे नहीं हरा पाओगे। और इतना कहते से ही वो टोमा को डायमेंशनल मैजिक में बंद कर देता है, जिसके अंदर टोमा अपने मैजिक को यूज नहीं कर पाता है। जिसके बाद यूकी अपने ग्लूटन से टोमा पर एम करके काफी खतरनाक अटैक करता है, जिससे वहाँ का एक फ्लोर ऊपर होने लगता है और टोमा उसमें दफन हो जाता है, जहाँ पर वो पागलों की तरह चिल्लाने लगता है कि मैं मरना नहीं चाहता, मुझे अभी जिंदा रहना है। और फिर उसे रियलाइज होता है कि उसकी असली इच्छा तो सिर्फ यूकी के पास रहने की थी। अब इसके थोड़ी देर बाद यूकी टोमा के पास बैठा होता है और थोड़ी देर बाद टोमा होश में आ जाता है। हम देखते हैं कि उसका वो नेकलेस टूट चुका होता है। वहीं होश में आने के बाद टोमा कहता है कि क्या मैं अभी भी जिंदा हूँ? जिस पर यूकी कहता है कि हाँ तुम जिंदा हो, मैंने सिर्फ तुम्हारे ऊपर से उस कर्ज को खत्म किया है और मेरा मकसद कभी भी तुम्हें मारने का तो था ही नहीं, और मैंने तुम्हें प्रॉमिस भी किया था कि मैं हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। जिसे सुनकर टोमा रोने लगता है और कहता है कि मैंने काफी गलत काम किए तो भी तुमने मुझे क्यों बचाया? जिस पर यूकी कहता है कि यही तुम्हारी सजा है, तुम्हें जिंदा रहकर अपने किए पर पछतावा होगा, चाहे कितना भी टाइम लगे। तभी वहाँ पर बाकी सभी लोग भी आ जाते हैं और ये वॉर यहीं पर खत्म हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि टोमा जेल में होता है। यूकी, बीस्ट किंग और डेजास उसके पास आकर कहते हैं कि हमने तुम्हारी सजा तय कर ली है, तुम अपने मैजिक को एक ट्रांसफर स्पेल से बाहर निकाल लो और मेरे क्लासमेट्स को उनकी दुनिया में वापस भेज दो, यही तुम्हारी सजा है। तो टोमा कहता है कि क्या सिर्फ इतनी ही सजा है? जिस पर डेजास कहती है कि हाँ, अगर तुम्हारे पास मैजिक ही नहीं होगा तो तुम कुछ नहीं कर पाओगे और एक आम इंसान बनकर रह जाओगे। फिर बीस्ट किंग भी कहते हैं और तुम्हें देखकर लगता भी नहीं है कि तुम फिर से कोई गलत काम करने वाले हो। इसके बाद बीस्ट किंग और डेजास दोनों टोमा से कहते हैं कि तुम्हें इसके लिए सेट्सु को थैंक्स कहना चाहिए क्योंकि हम ये सिर्फ उसके कहने पर कर रहे हैं। तो टोमा कहता है कि तुमने आखिरी तक अपना प्रोमिस पूरा किया है ना सेट्सु, और इतना कहकर उसकी आंखों में से आंसू निकलने लगते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि टोमा सभी स्टूडेंट्स को वापस भेजने के लिए एक मैजिक सर्कल बनाता है और सभी स्टूडेंट्स उस सर्कल के अंदर जाकर अपनी दुनिया में वापस चले जाते हैं। आगे यूकी और टोमा बात करते हैं, जहां यूकी पूछता है कि तुम उनके साथ वापस नहीं गए, जिस पर टोमा कहता है कि नहीं, मैं अपनी सजा यहीं रहकर भुगतूंगा, मैं एक ट्रिप पर जाने वाला हूँ, मैं इस दुनिया को अपनी आंखों से देखूंगा और अपने किए को सुधारने की कोशिश करूंगा। यूकी कहता है कि यह अच्छा आइडिया है और फिर टोमा यूकी को बाय बोलकर वहां से निकल जाता है। इसके कुछ टाइम बाद यूकी भी ट्रिप पर निकल रहा होता है और वो एल्का, ग्लेन और थिया को बाय बोल रहा था। एल्का वहां पर आंसुओं की नदियां बहा रही होती हैं, वाह वाह वाह, और वो कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती थी पर काम की वजह से नहीं जा पा रही हूँ। तभी यूही तो वहाँ पर अपने बैग्स लेकर यूकी के साथ ट्रिप पर जाने के लिए वहाँ पहुँच जाती है। यूकी उससे कहता है कि हमारी इस ट्रिप का कोई एंड गोल नहीं है, हम कहीं पर भी जा सकते हैं, इसीलिए क्या तुम सच में मेरे साथ आने वाली हो? जिस पर यूही कहती है कि हाँ बिल्कुल, मैंने हमेशा तुम्हारे साथ रहने का तय कर लिया है। और फिर वो लोग वहाँ से निकल जाते हैं। आगे वो दोनों पहले लेविया के पास जाते हैं, जहाँ लेविया कहती है कि मेरे होते हुए सी पर कोई भी आंच नहीं आ सकती है। तभी वहाँ पर एक बड़ा सा ऑक्टोपस आ जाता है और लेविया उससे लड़ने में लग जाती है। इसके बाद वो दोनों डेजास के पास भी पहुँचते हैं, जहाँ वो अपने शहर को रिपेयर करने में बिजी थी। डेजास कहती है कि तुम देखना, हमारा शहर काफी जल्द बिल्कुल नए जैसा बन जाएगा और डैमेज भी एकदम कम टाइम में ठीक हो जाएगा। तभी हम ये भी देखते हैं कि रूरी भी वहाँ पर स्क्विड रिंग्स बनाकर बेच रही होती है और वो काफी खुश होती है। आगे वे लोग बीस्ट किंगडम में भी जाते हैं, जहां उनका गेट कीपर फिर से उन्हें अंदर नहीं जाने दे रहा था। और तभी पिछली बार की तरह इस बार भी ऊपर से रोवा और उसके साथ साथ शीरो और मिनी को भी ऊपर से जंप करते हैं। रोवा आर्मी कमांडर बन गई थी, शीरो डिप्यूटी कमांडर और मिनी को सेकंड डिप्यूटी कमांडर बन गए थे। और फिर इसी तरीके से सब लोग बहुत खुश थे, सब लोग खुशी के साथ हंसने लगते हैं। और इसी बहुत ही हैप्पी एंडिंग के साथ यूकी और यूही का ट्रिप आगे बढ़ता है और ये एपिसोड, ये सीरीज यहीं पर खत्म होती है।